हेलो बच्चों, वेलकम टू टुडेज सेशन। बेटा आज का सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है हम सबके लिए, इसलिए मैं आपके हालचाल ही नहीं पूछ रहा हूँ, ठीक है। मैं मान के चल रहा हूँ आज के सेशन में ऑलरेडी सारी जनता आई होगी, राइट। आज के सेशन का मुद्दा तो हम पहले ही डिस्कस कर चुके थे। बेटा आज के सेशन में हम क्या करने वाले हैं, जितनी भी बातें अभी तक हम लोगों ने p block में सीखी है, ये जो पिछले नाइन Lectures लगा के हमने जितने भी ग्रुप्स डिस्कस करे हैं ना अभी तक, आज बेटा हम सबका समराइज्ड वर्जन नॉलेज चेक के रूप में देखेंगे। विल सी कि जो भी ग्रुप्स हम लोगों ने अभी तक डिस्कस करे, 15, 16, 17, 18, जो भी प्रॉपर्टीज अपन लोगों ने उनकी डिस्कस करी, हमें ये चेक करना होगा कि क्या सारे के सारे ग्रुप्स को लेके जो हमारी अंडरस्टैंडिंग है वो सही से हो गई है या अभी भी कुछ चीजें हमें सीखनी बाकी है, ठीक है। क्या जो क्वेश्चंस आज हम क्या करने वाले हैं बेटा, बेसिकली बेसिकली आज हम JEE के पुराने सवाल अटेम्प्ट करके देखने वाले हैं जो भी एग्जाम्स में आए हैं। JEE एडवांस के कुछ अच्छे सवाल, JEE mains के कुछ अच्छे सवाल, एंड विल सी कि जितनी बातें अभी तक हम लोगों ने डिस्कस की थी, जितनी बातें अभी तक हम लोगों ने पढ़ी थी, क्या वो सफिशिएंट है क्या हमारी नॉलेज को आगे ले जाने के लिए, JEE का पेपर देने के लिए, ठीक है। अच्छा, तो आज के सेशन को करने के लिए बेटा एक रूल है छोटा सा। क्या रूल है छोटा सा? कोई भी क्वेश्चन करने से पहले मैं जैसे ही यहाँ पे क्वेश्चन डिस्प्ले करूंगा, आप लोग उसको पॉज करके खुद अटेम्प्ट करोगे, एंड that to time लगा के, अगर सिंसियरली ये सेशन एंजॉय करना है तो, ठीक है। अदरवाइज अगर सुनने के पर्पज से बैठे कि ठीक है अभी जो भी सर कह रहे हैं वो सुन लेते हैं, लेटर ऑन आगे बात कर लेंगे, तो फिर तो काम नहीं चलेगा। आपको सिर्फ एक काम करना है, क्या करना है, जैसे ही क्वेश्चन स्क्रीन पे आएगा आपको अपनी स्क्रीन क्या कर लेनी है, पॉज फॉर वन और वन एंड हाफ मिनट मैक्सिमम, इससे ज्यादा टाइम भी नहीं लगाना, ठीक है। उससे कम में हो जाता है तो, तो बहुत ही अच्छी बात है, पर वन और वन एंड हाफ मिनट के लिए आपको अपनी स्क्रीन को पॉज करना है, फटाफट उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करके देखना है। जैसे ही वो क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट कर लिया, फिर यहाँ पे सोल्यूशन चेक करो जो भी हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। बेटा मानो मेरी बात, इससे बहुत बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस आएगा तुम्हारे अंदर। यू विल एक्चुअली फील कि भाई जो जो बातें अभी तक करी थी आपसे क्वेश्चन बन पा रहे कि नहीं बन पा रहे, कहाँ पे आपको रिविजन की जरूरत है, कौन सा ग्रुप आपका स्ट्रांग है और कौन सा ग्रुप आपका वीक है, किस ग्रुप पे आपको बहुत ज्यादा मेहनत करनी है, किस ग्रुप पे आपको बहुत कम मेहनत करनी है, कौन सा ग्रुप ऐसा है जिसको आप रेगुलर रिवाइज करोगे तो ही आपकी स्ट्रेंथ बनेगा, ठीक है। हमने जितनी ट्रिक सीखी थी, जितनी रिएक्शंस याद करी थी, जितने तरीके सीखे थे काम को करने के, आज सब चीजें अप्लाई करके देख लेंगे, ठीक है। This is the last lecture for P block element, जहां पे हम लोग आज क्या डिस्कस करने वाले हैं बेटा, हम लोग डिस्कस करने वाले हैं PYQs, ठीक है। इसके बाद में post this lecture the next lecture will be of a new chapter D and F block elements, ठीक है। चलो, जब D and F block elements पढ़ाऊंगा तो उसकी बातचीत करूंगा, पर आज के लेक्चर की बातचीत स्टार्ट करते हैं। तो बेटा आज का अपना गोल क्या है? आज का गोल बस एक ही है।
Practice, practice and practice. कुछ और नहीं करने वाले हैं आज हम, सिर्फ और सिर्फ क्या करने वाले हैं, प्रैक्टिस करने वाले हैं। ठीक है, स्टार्ट करें क्या? रूल क्या है आप सबको पता है बेटा, शफल्ड क्वेश्चंस आने वाले हैं। ऐसा नहीं है कि मैं एक सीक्वेंस में लाऊंगा कि सबसे पहले ग्रुप 15 पढ़ाया था तो उसका सवाल आएगा, फिर 16 का, फिर 17 का, फिर 18 का। ऐसा भी नहीं होगा कि लास्ट में ग्रुप 18 पढ़ाया था तो पहले उसके सवाल करवाऊंगा। हम शफल्ड क्वेश्चंस लेके आए हैं, ठीक है। बीच बीच में JEE एडवांस के आते रहेंगे, बीच बीच में JEE mains के आते रहेंगे। ऐसा भी नहीं है कि JEE mains के बहुत सारे हो गए, ऐसा भी नहीं है JEE एडवांस के बहुत सारे हो गए। हाँ, एक बात है, आपको इस आज के सेशन में हो सकता है क्वांटिटी वाइज JEE mains के सवाल ज्यादा दिख जाए, क्योंकि बेटा उसका रीजन है ना, JEE mains ऑनलाइन भी तो हो गया है, तो बहुत सारी शिफ्ट्स होती हैं, तो बहुत सारी शिफ्ट में हर शिफ्ट में एक एक दो दो सवाल तो फंसते ही हैं। और p block और केमिकल बॉन्डिंग वैसे ही मिक्स होके आता रहता है, ठीक है। इनफैक्ट जब डी एंड एफ ब्लॉक पढ़ लोगे ना, तब तुम्हें समझ में आएगा कि P block, S block, D and F block सब मिक्स होके भी सवाल आते रहते हैं, ठीक है। तो वो जब वो पढ़ लेंगे, जब बात करेंगे। पर हाँ, हर सवाल एक से डेढ़ मिनट का टाइम है, अटेम्प्ट करोगे फिर आंसर देखोगे। क्लियर है? चलो ठीक है। We will begin our journey with our very first question and here it is. <clears throat> The set with correct order of acidity is. आपको बेटा चार ऑप्शंस दिए गए हैं, मुझे ऑप्शंस को देख के लग रहा है चारों के चारों मेरे ऑक्सी एसिड्स हैं, और आपसे क्या पूछा गया इन चारों ऑक्सी एसिड्स के अंदर, आपसे कहा है बता दो इन चारों ऑप्शंस में से करेक्ट ऑर्डर क्या है एसिडिटी का। फटाफट से स्क्रीन पॉज करो, दिमाग में सोचो कैसे सवाल करना होता है, अटेम्प्ट करो और फिर हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। जल्दी से करके देखिए, स्टार्ट करें भाई। चलो, I am expecting कि आप सब लोगों ने सवाल अटेम्प्ट कर लिया होगा। तो बेटा देखो, ये JEE एडवांस का क्वेश्चन है, 2001 में आया था, बट मेरे हिसाब से बहुत ही फर्जी सवाल है। क्यों फर्जी सवाल है? क्योंकि बेटा ये तो बेसिक नॉलेज का होने वाला सवाल था। आप लोगों को भले ऑक्सी एसिड्स देख के डर लग सकता है, पर यहाँ पे फंडा सिर्फ इतना सही तो लगना था कि जो एसिडिक स्ट्रेंथ होती है या जो एसिडिटी होती है वो किसके प्रोपोर्शनल होती है, oxidation state of central atom. हमने बातें भी करी थी इस बारे में पहले। जो एसिडिटी होती है वो किसके प्रोपोर्शनल होती है, oxidation state of central atom. जितनी ज्यादा आपके सेंट्रल एटम पे ऑक्सीडेशन स्टेट होती जाएगी, क्या उतनी ज्यादा एसिडिटी या उतनी ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ होती जाएगी? ठीक है साहब, तो हमारे पास में क्या है, ये चार ऑक्सी एसिड्स है क्या, सब पे चेक कर लेते हैं। अच्छा ये बताना, सेंट्रल एटम पहचान में है क्या, कौन है, ऑक्सीजन है कि क्लोरीन है? तो बेटा ऑब्वियसली ऑक्सीजन है, क्योंकि मतलब क्लोरीन है, सॉरी ऑब्वियसली क्लोरीन है, क्योंकि सारे के सारे क्लोरीन के ही तो ऑक्सी एसिड्स हैं यहाँ पे, राइट। इसको क्या कहते थे, हाइपोक्लोरस, क्लोरस, क्लोरिक, परक्लोरिक, हैलोजन फैमिली के टाइम ही तो डिस्कस किया था हम लोगों ने, राइट? ठीक है साहब, करते हैं डिस्कस। सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ HOCl की। बेटा मेरे को क्लोरीन पे ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है ना सब में, उस पे मैंने क्या मान ली, X मान ली, ठीक है। हाइड्रोजन की स्टेबल क्या होती है, प्लस वन, ऑक्सीजन की क्या होती है, माइनस टू, ठीक है भाई। क्लोरीन पे निकाल दो यहाँ ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ जाएगी, वन प्लस ऑक्सीजन पे कितनी, माइनस टू, प्लस क्लोरीन पे कितनी, एक्स, और ओवरऑल मॉलिक्यूल कैसा है, न्यूट्रल, तो इक्वल टू क्या आ जाएगा, zero. One minus two is minus one, minus one plus x equal to zero, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, प्लस वन, ठीक है। इस वाले में HOCl की अगर आप बात करते हो तो यहाँ पे क्लोरीन पे कैसी ऑक्सीडेशन स्टेट आ गई, प्लस वन, ठीक है साहब। आगे बात करते हैं HClO2। अब मैं थोड़ा जल्दी जल्दी निकालूँगा, एक में पूरा सॉल्व करके बता दिया। One plus x plus two times of minus two equal to zero, क्योंकि ऑक्सीजन पे माइनस टू होता है। ये क्या बन गया, one minus four is minus three, तो x minus three is equal to zero, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी, थ्री के बराबर आ जाएगी। बोलो सही है? अच्छा, अगर x की वैल्यू थ्री के बराबर आ जाएगी तो HClO2 में, अगर मैं बात कर रहा हूं आपसे, HClO2 में क्लोरीन पे ऑक्सीडेशन स्टेट कैसी हो गई, प्लस थ्री, राइट। अच्छा, बात कर लेते हैं HClO3 की। Okay, one plus x plus three times minus two equal to zero, तो one plus x minus six equal to zero, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, प्लस फाइव। अगर एक्स की वैल्यू आ गई प्लस फाइव तो HClO3 में क्लोरीन पे कैसी स्टेट हो जाएगी, प्लस फाइव। अच्छा, अब लास्ट क्या बचा, HClO4, तो one plus x plus four times minus two equal to zero, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, प्लस सेवन। अगर एक्स की वैल्यू आ गई प्लस सेवन तो बेटा HClO4 में क्लोरीन पे कितनी ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी, प्लस सेवन, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, जैसे जैसे सेंट्रल एटम पर ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ती है, एसिडिक स्ट्रेंथ भी क्या होती जाती है, बढ़ती चली जाती है। तो हमारे पास में जैसे जैसे आपका ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ा, एसिडिक स्ट्रेंथ भी बढ़ गई क्या, तो ऑर्डर क्या हो जाएगा, HClO4, then HClO3, then HClO2 and then HOCl। बोलो agreed? If this thing is agreed तो हमारे पास में करेक्ट ऑप्शन हमें कौन सा दिख रहा है, ये रहा। कितने बच्चों ने क्वेश्चन सही कर लिया था, कंग्रेचुलेशंस टू यू। जो बच्चे नहीं कर पाए प्लीज इस सोल्यूशन को ध्यान से देखें, then will begin with the next question. फटाफट से देखें या नोट करें जल्दी से।
ठीक है, हो गया, चलो आगे बढ़ जाएं अब। चलिए, तो it's time to move towards next question. फिर से वही वाला पैटर्न, मैं बार बार रिपीट नहीं करूंगा। Here is a question. सवाल आपका कह रहा है, आपको एक रिएक्शन दी गई है, three C L O minus give C L O three minus plus two C L minus. This is an example of oxidation reaction, reduction reaction. Okay, तो question is asking you about type of a reaction. ठीक है, pause your screen, start attempting the question, your time starts now. All right, I guess आप सब लोगों ने सवाल अटेम्प्ट करके देख लिया होगा। ठीक है, अगर सवाल अटेम्प्ट करके देख लिया है तो बेटा इस सवाल में करना क्या है? फर्स्ट थिंग, सिर्फ आंसर निकालने की भीड़ में नहीं लग जाना है। पहले बच्चों से जिनसे नहीं हो रहा है उनके लिए बात है, पहले बेटा दिमाग में सोचो करना क्या है, है ना। What is this question asking you to do at least. तो फर्स्ट थिंक अबाउट दैट। सवाल ने यार एक रिएक्शन दी हुई है, तो उस रिएक्शन को एक बार यहां लिख लेते हैं बड़ा बड़ा। Three C L O minus gives C L O three minus plus two C L minus, है ना। अच्छा, सवाल आपको ये कह रहा है कि मुझे बताओ ये रिएक्शन कैसी रिएक्शन है, ऑक्सीडेशन है, रिडक्शन है, डिस्प्रपोर्शनेशन है या डीकॉम्पोजिशन है। बेटा देखो, डीकॉम्पोजिशन तो नहीं हो सकती है, क्योंकि डीकॉम्पोजिशन की तो बेसिक बात होती है कि वो अपने करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स में टूट जाती है। अब सी एल ओ माइनस अगर सी एल और ओ में टूट रहा होता तो मैं फिर भी बात करके देखता, पर ये तो सी एल ओ थ्री में भी टूट रहा है, तो ये कम से कम डीकॉम्पोजिशन तो नहीं है, तो ये तो नहीं हो पाएगा। ये बात समझ में आई क्या, है ना, क्योंकि डीकॉम्पोजिशन में ये कोई एलिमेंटल फॉर्म थोड़ी हुआ है इसका। अच्छा, अब यार इन तीनों में से कुछ भी चेक करना है तो किसी चीज में ऑक्सीडेशन हो रहा है या रिडक्शन हो रहा है या डिस्प्रपोर्शनेशन हो रहा है, क्या इनका मेरे को मतलब जब ही समझ में आएगा जब मैं यहां पे क्या निकाल के देखूंगा, ऑक्सीडेशन स्टेट। पर उस सबसे पहले ये बात समझनी मेरे को पूछनी जरूरी है कि ऑक्सीडेशन का मतलब तो आपको पता है कि रिएक्टेंट से प्रोडक्ट जाने पे किसी एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ गई, रिडक्शन का मतलब ऑक्सीडेशन स्टेट घट गई। पर डिस्प्रपोर्शनेशन का क्या मतलब है बेटा? डिस्प्रपोर्शनेशन का ये मतलब होता है कि सेम एलिमेंट जो है वो ऑक्सीडाइज भी हो जाए और वही एलिमेंट किसी और कंपाउंड में रिड्यूस भी हो जाए, राइट। ठीक है, तो अब चेक करने के लिए ऑक्सीडेशन स्टेट्स निकालनी पड़ेगी। ठीक है, अभी क्लोरीन पे निकाल के देखते हैं। अगर निकालनी है यहाँ पे क्लोरीन पे, तो यहाँ पे क्लोरीन पे मैंने एक्स मान ली सब जगह पे। अच्छा, तो यहाँ पे क्या होगा, एक्स प्लस ऑक्सीजन पे कितना होता है, माइनस टू, और ओवरऑल ये कैसा है, न्यूट्रल है, तो x minus two is equal to minus one हो गया क्या, तो x की वैल्यू क्या हो गई, माइनस वन प्लस टू, यानी कि x की वैल्यू क्या हो गई, प्लस वन, राइट। तो यहां पे क्लोरीन पे कैसा ऑक्सीडेशन स्टेट हो गया, प्लस वन।
All right, now C L O three minus क्या करेंगे, एक्स प्लस ऑक्सीजन कितना है बेटा थ्री और इंटू माइनस टू, क्योंकि हर ऑक्सीजन पे माइनस टू होता है, और ये वैल्यू किसके बराबर होगी, माइनस वन। आपको हो सकता है ये लग रहा हो कि सर तो बहुत जल्दी जल्दी कर रहे हैं, तो बेटा जल्दी जल्दी करने का कारण है क्योंकि ऑक्सीडेशन स्टेट तो अभी पिछले क्वेश्चन में भी निकाली है, नॉट अ डिफिकल्ट टास्क, है ना। तो हमने क्या करा, x minus six is equal to minus one, तो x की वैल्यू क्या हो गई, माइनस वन प्लस सिक्स, ये आंसर किसके बराबर आ गया, पाँच के। तो यहाँ x की वैल्यू क्या हो गई, plus five. C L minus तो ये तो अंडरस्टूड ही है, यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, माइनस वन। अब ध्यान से देख लो जरा, ध्यान से देख लीजिए जरा, क्या यहाँ पे क्लोरीन प्लस वन से प्लस फाइव में जब जा रहा है तो मैं ये बोलूं क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। और जब क्लोरीन माइनस प्लस वन से माइनस वन पे जा रहा है तो यहाँ पे क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। प्लस वन से प्लस फाइव जा रहा है, ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ गई। प्लस वन से माइनस वन गया, ऑक्सीडेशन स्टेट घट गई। बेटा अगर यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ गई और यहाँ ऑक्सीडेशन स्टेट घट गई, मतलब मैं ये बोलूं इधर ऑक्सीडेशन हो गया उधर रिडक्शन हो गया, मतलब सर आंसर तो वन और टू दोनों हो गए क्या? नहीं नहीं नहीं। एक और बात देखो, here this same element is getting oxidized also and the same element is getting reduced also, and whenever the same element, यहां पे लिख लो अगर नहीं पता तो, whenever same element in any chemical reaction, whenever same element in any chemical reaction gets oxidized as well as reduced simultaneously, ठीक है, तो such reactions are disproportionation reaction. Such reactions are disproportionation reaction. जब भी किसी रिएक्शन में सेम एलिमेंट ऑक्सीडाइज भी हो रहा हो और रिड्यूस भी हो रहा हो, ऐसी रिएक्शंस को हम क्या कह देते हैं, डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शंस कह देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास कैसी रिएक्शन हो गई है, ये डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन हो गई है। बोलो सही बात है, कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई परेशानी? जितने बच्चे कर पाए थे बहुत अच्छी बात है ये सवाल, है ना। तो बेटा ये देखो, ये ना सिर्फ पी p block का सवाल नहीं है, ये कहने को ग्रुप 17 के अंडर आ जाता है, बट बेसिकली इसको तो रिडॉक्स का भी बोल सकते हैं, है ना, क्योंकि ऑक्सीडेशन स्टेट ही तो कैलकुलेट हुई है, पर इसको p block भी बोल देते हैं। तो मैंने कहा ना चैप्टर्स मर्ज होके सवाल आते हैं। अभी फ्री के 4 नंबर है, अगर ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी आती है तो कुछ और करना ही नहीं था, ना कोई रिएक्शन याद रखनी थी, ना कोई स्ट्रक्चर याद करना था, ना कोई हाइब्रिडाइजेशन याद करना था, राइट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अब ये है एक पैसेज, और इस पैसेज पे बेस्ड हमारे पास हैं दो सवाल, एक तो ये वाला और एक पीछे वाला, ठीक है। अच्छा, अगर ये पैसेज वाला सवाल है तो इसके आगे अगला सवाल है, दो ही सवाल है भाई। ओके, ध्यान से देख लेते हैं पहले पैसेज को, ठीक है, एक बार पढ़ लेते हैं जल्दी से। क्या कह रहा है? The noble gases have closed shell electronic configuration and are monoatomic gases under normal condition. हम सबको पता है क्लोज शेल है मतलब फुली फिल्ड कॉन्फ़िगरेशन होता है, मोनोएटॉमिक होती है, डायटोमिक होती नहीं, कंपाउंड बनाती ही नहीं है। The low boiling point of the lighter noble gases are due to weak dispersion forces between the atom. हमारे पास इनका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो कम होता है, उसका रीजन होता है क्योंकि यहाँ पे लंदन फोर्सेस लगते हैं, राइट। पोलराइजेबिलिटी बोल दो या लंदन फोर्सेस बोल दो, between the atom and absence of other interatomic attraction. अब यहाँ पे आप ये नहीं एक्सपेक्ट कर सकते हो कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाएगी या कोई बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्स लग जाएगा, आयनिक बॉन्ड टाइप बन जाएगा, नहीं बनेगा, लंदन फोर्सेस होते हैं। The direct reaction of xenon with fluorine leads to series of compound with oxidation number plus two, plus four, plus six. हमें पता है कि जो xenon है वो आपके पास फ्लोरीन के साथ रिएक्ट करके तीन तरीके के कंपाउंड दे देता है, प्लस टू वाली स्टेट का, प्लस फोर वाली स्टेट का और प्लस सिक्स वाली स्टेट का। ये तो हमारी अंडरस्टैंडिंग है, इतना तो हमने ग्रुप 18 में पढ़ा ही है। अच्छा जी, XeF4 react करता है violently with water to give XeO3। सवाल आपको कह रहा है कि जो XeF4 है वो जब आप पानी के साथ में डालते हो तो रिएक्ट करके आपको देता है XeO3। अच्छा ठीक है। अब the compounds of xenon exhibit rich stereochemistry and their geometries can be deduced considering the total number of electron pairs in the valence shell. आप कंपाउंड के, xenon के कंपाउंड्स की ज्योमेट्रीज कैसे निकाल सकते हो? तो बेटा ये तो अपन ने भी पढ़ा है, अपन VSEPR theory की हेल्प ले सकते हैं क्या? VSEPR से हाइब्रिडाइजेशन निकालते हैं, शेप निकाल सकते हैं, चेक कर सकते हैं क्या? ठीक है, यही दे रहा था ये पैकेज में, पैसेज में। सवाल देखते हैं क्या पूछ रहा है। सवाल आपसे कह रहा है कि स्ट्रक्चर ऑफ XeO3 कैसा होगा। ले, ये सवाल पूछने के लिए उसने आपसे इतना बड़ा पैसेज भर पढ़वाया है, देखो टाइम वेस्ट करवाया ना दो मिनट का। इससे बेटर क्या होता? इससे बेटर ही होता हम डायरेक्ट सवाल ही पढ़ लेते, अब तक तो हम आंसर निकाल चुके होते। तो अब निकाल लो यार, अब कौन सी देर हो गई। करो वीडियो को पॉज, एक मिनट का समय लो, फटाफट आंसर बताओ फटाफट। <coughs> हाँ जी, आ गया क्या आंसर? अरे आया कि नहीं आया? आ गया होगा यार, मजे मत लो यार मेरे, बहुत आसान सवाल है ये तो, है ना। क्या करना होता है बताओ? किसी चीज का स्ट्रक्चर निकालने के लिए हम क्या स्टेप्स फॉलो करते हैं? हम लोगों ने बेटा एक रूल बनाया हुआ है ना, अभी ग्रुप 18 तक जब भी कुछ पढ़ते हैं हम सबसे पहले क्या करते हैं, हम सबसे पहले हाइब्रिडाइजेशन निकालते हैं। हाइब्रिडाइजेशन का हम उसकी ज्योमेट्री पता करते हैं, उस ज्योमेट्री में अरेंज करते हैं एटम्स को, तो हम उसकी क्या पता करते हैं, शेप पता करते हैं। ये तीन स्टेप्स हम फॉलो करते हैं। और हाइब्रिडाइजेशन निकालने के लिए हम क्या फॉलो करते हैं, स्टेरिक नंबर मेथड।
अगर आप रिवीजन करके आए हैं तो इतना तो आप लोगों को याद होगा, या रेगुलर रिवीजन कर रहे हैं तो ठीक है भाई। तो क्या करें यहाँ पे, सबसे पहले हाइब्रिडाइजेशन निकाल दें, तो XeO3 xenon पे बात करनी है। हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, हाफ, फॉर्मूला क्या होता है, S plus V minus Q, बोलो हाँ या ना, ठीक है। यहाँ पे एस क्या होता है, मोनोवेलेंट सराउंडिंग एटम, वी क्या होता है, valence electron on central atom, Q क्या होता है, चार्ज विद साइन, चार्ज यहाँ कुछ है क्या, है ही नहीं, तो क्यू की वैल्यू तो हो गई जीरो। एस क्या होता है, मोनोवेलेंट सराउंडिंग एटम, ऑक्सीजन क्या होता है, डाइवेलेंट, अगर ऑक्सीजन है डाइवेलेंट तो एस की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, तो बचा क्या, हाफ ऑफ we, और वी क्या होता है, वैलेंस शेल में तो सबको ही पता है आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, N S two N P six configuration है ना, कैसा कॉन्फ़िगरेशन होता है, N S two N P six close configuration होता है, ठीक है जी। क्या आ गया सॉल्व होके, चार। बेटा अगर स्टेरिक नंबर चार आया तो इससे क्या समझ में आता है कि हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा, एस पी थ्री। इससे क्या समझ में आता है, ज्योमेट्री कैसी हो जाएगी, टेट्राहेड्रल। ज्योमेट्री कैसी हो जाएगी, टेट्राहेड्रल, राइट। अच्छा, अगर ज्योमेट्री आ गई टेट्राहेड्रल तो उसमें अरेंज करेंगे जीनॉन को, ध्यान से देखना, ये चार पोजीशंस होनी चाहिए। अच्छा बेटा, जो ऑक्सीजन होता है वो हमेशा कैसे बनाने की कोशिश करता है, डबल बॉन्ड्स। याद करो S O three, S O two सब पढ़ाए हुए हैं आपको। तो ऑक्सीजन तो डबल बॉन्ड बनाना चाहेगा, तो तीन तो उसने बॉन्ड बना लिए क्योंकि तीन ही ऑक्सीजन है, चौथी जगह अगर कुछ नहीं भरी गई है तो वहां पे क्या आ जाएगा फिर, लोन पेयर। बोलो इतनी बात चमक गई क्या? अगर बेटा इतनी बात चमक गई तो ज्योमेट्री तो भले ही टेट्राहेड्रल है, पर जब शेप निकालते हैं तो लोन पेयर को क्या करते हैं, ढक देते हैं। अगर शेप निकालने के लिए लोन पेयर को ढक देते हैं तो बेटा जो बची हुई शेप है वो कैसी है दिखने में, पिरामिडल। कैसी है दिखने में, पिरामिडल। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, सी, that is pyramidal. बताओ कितना इजी सवाल था, कुछ करना ही नहीं पड़ा इसके अंदर। मतलब ये तो बेसिक केमिकल बॉन्डिंग का सवाल बोल दूंगा मैं इसे। ग्रुप 18 में तो क्या ही करें हम इसमें, कोई प्रॉपर्टी तो हमने लगाई नहीं। अच्छा सवाल तो मैं इसको जब कहता जब अगर ये आपको ये भी कह देता कि भाई XeF4 को जब पानी में डालता हूं तो हमारे पास में कोई पी नाम का कंपाउंड बनता है, बताओ उसकी शेप कैसी है, तब भी देखते कि तुम्हें कितनी रिएक्शन याद है। या चलो और अच्छा सवाल अगर बनाता, सपोज करो मुझे सेट करना होता पेपर, कोई क्वेश्चन डालना होता, तो I would have said कि एक कंपाउंड है ए जो जीनॉन का फ्लोराइड है जिसके अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस फोर। या इससे भी तगड़ा सवाल बनाना होता तो मैं कहता जो जीनॉन के one is to five ratio से बन जाता है।
राइट। अच्छा, वन इज टू फाइव के रेशियो से बनता है तो पता है एक्स सी एफ फोर बनता है। जब एक्सेस में होता है जीनॉन तो एक्स सी एफ टू बनता है, वन इज टू फाइव से एक्स सी एफ फोर बनता है, वन इज टू ट्वेंटी से एक्स सी एफ सिक्स बनता है। तो वन इज टू फाइव से जो जीनॉन का फ्लोराइड बनता है, जब उसको पानी में डाला जाता है तो एक कंपाउंड बनता है पी। बताओ इस पी की शेप कैसी? बेटा अगर ये करता ना तो अच्छा सवाल बोल देते इसको, ये तो फर्जी सवाल था जो इसने हमें अभी पकड़ाया है, इसके अंदर तो नंबर कटने ही नहीं चाहिए थे। अब बताओ JEE वाले ऐसे सवाल पूछ रहे हैं और हम यहाँ पे टफ सवाल बना रहे हैं उनसे, राइट। तो बताओ फोड़ देंगे कि फूट आएँगे? फोड़ देंगे, राइट। चलो एक्स सी ओ थ्री तक बातचीत समझ में आ गई। आगे देखो अगला question, X C F four and X C F six are expected to be. हो सकता है इसमें आपको करने में दिक्कत आए, तो सुन लो मेरी बात ध्यान से, फैक्ट बेस्ड नॉलेज है, कुछ खास बात नहीं है। बेटा जीनॉन के जितने भी फ्लोराइड्स होते हैं ना, उनको आप एक्सपेक्ट करके चलते हो कि वो अच्छे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स होते हैं, फ्लोरिनेटिंग एजेंट्स आप इनको बोलते ही हो ना, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट। ये क्या होते हैं? बहुत अच्छे फ्लोरिनेटिंग एजेंट्स होते हैं, मतलब ये चीजों में फ्लोरीन ऐड करवा देते हैं, राइट। अगर ये फ्लोरीन ऐड करवा देते हैं तो रिडॉक्स के टाइम पे पढ़ा था, ऑक्सीडेशन की एक अच्छी डेफिनेशन ये भी तो होती है कि addition of an electronegative element. उस तरीके से ये कैसे एक्ट करेंगे? एक अच्छे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स की तरह एक्ट करेंगे, राइट। फैक्ट बेस्ड है, कर सकते थे आप लोग, खुद दिमाग लगा सकते थे, पर हाँ कभी-कभी चीजें चमकती नहीं है, तो उस तरीके से इस चीज को ध्यान रखें, ठीक है। जो मैंने बोला लिख के रखें उसको कहीं पे, राइट। चलिए ये सवाल मैंने ही बता दिया, आगे बात करते हैं। ये question very lovely question, let's see कितने बच्चों ने ग्रुप 18 को बहुत ध्यान से पढ़ा था, ठीक है। Please pause it, take 2 minutes rather, attempt this question. In place of 1 और 1 and half minute, take 2 minutes rather, attempt this question. Read this properly. मैं स्क्रीन से हट ही जाता हूं, पढ़ लो इस सवाल को सही से। हाँ जी, I hope अटेम्प्ट करा होगा आप लोगों ने पॉज करके क्वेश्चन। डिस्कस कर लेंगे क्या? चलो, तो सवाल क्या कह रहा है? सवाल कह रहा है under ambient condition the total number of gases released as products in the final step of the reaction scheme shown below. सवाल आपको कह रहा है ये जो रिएक्शन स्कीम आपको दिखाई गई है इसमें बताइए कि जो प्रोडक्ट बन रहा है इसमें टोटल कितनी गैसेस रिलीज हुई हैं, कितनी गैसेस रिलीज हुई हैं। तो बेटा ये बना ना बढ़िया सवाल। बढ़िया सवाल क्यों बना? अगर आपको एक भी रिएक्शन नहीं आती तो बस तुम तो फंस गए वहां पे, कुछ कर ही नहीं सकते अब, राइट। ठीक है, तो क्या आना जरूरी है? आना जरूरी है रिएक्शंस को सॉल्व करना, है ना। अच्छा जी, एक्स सी एफ सिक्स है, उसका जब मैं कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करता हूं तो सोचो क्या बनता है। जब एक्स सी एफ सिक्स का कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करते हैं तो हम बोलते हैं एक्स सी ओ थ्री और एच एफ बनता है क्या?
पार्शियल हाइड्रोलिसिस से तो बनता है XeOF4 और XeO2F2, पर फाइनली कंप्लीट हाइड्रोलिसिस से क्या बनता है? XeO3 और HF। तो ये P क्या हो गया? XeO3 हो गया। अब XeO3 पे बेस का रिएक्शन, बेटा याद करो जेनेट्स परजेनेट्स, कुछ याद है क्या हमने पढ़े थे जेनेट्स और परजेनेट्स कैसे पढ़ा करते थे? जब OH माइनस आके रिएक्ट करता था तो यहाँ पे जेनेट्स बनते थे HXeO4 माइनस, बताओ बनते थे क्या? कैसे बनते थे? HXeO4 माइनस ये बनता था। और जब ये बनता था तो मैंने कहा था स्लोली क्या हो जाता है? डिसप्रोपोर्शनेट। डिसप्रोपोर्शनेट होके बेटा क्या बना लेता है? ये बना लेता है XeO6 4 माइनस, साथ में बना लेता है Xe, साथ में बना लेता है O2 और साथ में वाटर वगैरह जो भी बनता होगा, ठीक है, या HF या व्हाटसोएवर इट इज। बट हमारे काम का ये नहीं है, HF नहीं बनता है यहाँ पे, वाटर बनता है। बट सवाल ने आपसे जेनेट्स या परजेनेट्स के बारे में बात नहीं करी, ये क्या आपका परजेनेट्स हमने बात की थी ना, ये जो जेनॉन है प्लस सिक्स स्टेट से कहाँ चला जाता है? प्लस एट और जीरो में। बट क्वेश्चन ने आपसे पूछा है कि बताओ यहाँ पर आपके कितने वो बन रहे हैं, क्या गैसेस। तो बेटा गैसेस कौन कौन सी बन रही है? एक तो O2 गैस है आपकी, ठीक है, कलर चेंज कर देता हूँ बॉक्स का, दिख नहीं रहा होगा। एक तो आपकी O2 गैस बन गई और एक आपके क्या बन गई? जीनॉन, नोबल गैस तो है ही है। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? दो। इनफैक्ट बेटा ये चीज तो मैंने बातों बातों में आपको सेशन में भी बताई थी कि ये पार्ट JEE ने एक बार सवाल पूछा था और आपसे कहा था बताओ कितनी गैसेस बनी है, तो आप बता सकते हो ना कितनी गैसेस बनी है, राइट? तो कितनी गैसेस बनी है? दो गैसेस बन गई हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? टू। बट बेटा this was considered as a hard question when it came in JEE Advance. दो लॉजिक, पहला तो एनसीईआरटी में नहीं है, पर JEE एडवांस है, कभी-कभी कुछ चीजें आउट ऑफ द बॉक्स पूछ लेता है, हमने डिस्कस कर ली है। अच्छा, इसके अलावा बेटा बहुत सारे बच्चे ना जेनेट्स परजेनेट्स के नाम से ही डर जाते हैं, तो इनको पढ़ के ही नहीं जाते, और जब पढ़ के ही नहीं जाते तो काम खराब हो जाता है फिर, ठीक है। तो इसको अच्छा सवाल माना गया था। कुछ बच्चों को जेनेट्स परजेनेट्स चमक भी गया, पर बच्चों ने गलती क्या कर दी, उन्होंने सिर्फ O2 के हिसाब से वन टिक कर दिया। बच्चे जीनॉन पे भूल ही गए कि ये भी तो नोबल गैस है। बहुत सारे बच्चों ने आंसर थ्री टिक कर दिया कि वाटर वेपर मान लेते हैं और डी आंसर टिक कर देते हैं। जैसे माता का माल नहीं है, मर्जी से कुछ भी टिक नहीं कर देना है, आपको सोचना है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? टू। ओके चलो जी, ये वेरी गुड क्वेश्चन था।
ठीक है, हो सकता है JEE mains में भी रिपीट कर दे कभी, राइट। चलो आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन पॉज करिए, अटेम्प्ट करिए, ये JEE mains का सवाल है, उस टाइम पे ए I triple E बोलते थे इसको। फटाफट मैं स्क्रीन से हट रहा हूँ, फटाफट से पढ़ो इस सवाल को और अटेम्प्ट करो। हाँ जी, I hope आप लोगों ने पढ़ा होगा ये सवाल। क्या है ये question? In case of nitrogen NCl3 is possible but no NCl5, while in case of phosphorus PCl3 as well as PCl5 both are possible. It is due to, इतना फर्जी क्वेश्चन, इतना ज्यादा फर्जी क्वेश्चन, बताओ क्या ये तो पढ़ते पढ़ते ही सवाल आंसर दिमाग में आ गया क्या? बेटा 100 बार पढ़ लिया था। Anomalous properties of nitrogen, nitrogen पे वेकेंट डी ऑर्बिटल नहीं है, अगर वेकेंट डी ऑर्बिटल नहीं है तो वो 4 से ज्यादा बॉन्ड नहीं बना सकता, और वो जनरली कैसे बनाता है? 3 बॉन्ड और एक लोन पेयर वाला स्ट्रक्चर बनाता है, तो 5 बॉन्ड तो वहाँ बनाना संभव है ही नहीं। और क्यों संभव नहीं है? Because obvious सी बात है, वेकेंट डी ऑर्बिटल फॉस्फोरस में तो है बट नाइट्रोजन में नहीं है, तो आंसर क्या हो जाएगा? ए। बाकी आगे बढ़ने की जरूरत है ही नहीं। मोस्ट प्रोमिनेंट रीजन है आपके पास में। And anyways A I triple E generally single correct ही होता है, बट हाँ कुछ केसेस ऐसे रहे हैं एग्जाम के अंदर जहाँ दो दो आंसर्स भी आ रहे थे, या चारों में से चारों ही करेक्ट आ रहे थे, इनकरेक्ट पूछ लिया था कोई आंसर नहीं था, तो बोनस क्वेश्चंस हो जाते हैं। पर यहाँ तो आपको साफ साफ आंसर मिल ही गया। ठीक है, चलिए इजी था ये क्वेश्चन तो। आगे बात करते हैं। ये वाला सवाल देखो जरा, फटाफट चेक करना। थोड़ी सी इसने भाषा घुमाई है तुम्हें कंफ्यूज करने के लिए, बट सवाल इजी है अगर ढंग से समझोगे तो। फटाफट एक बार पढ़ना, लुक लेना क्वेश्चन का। हाँ जी, पढ़ा गया ये क्वेश्चन? I hope आप लोगों ने पॉज करके अटेम्प्ट भी कर लिया होगा। ध्यान से डिस्कस करें इस क्वेश्चन को। चलो पहले दिमाग में सोचना, कितना आसान सवाल है यार, इसका आंसर तो ए हो ही जाएगा। मतलब दिमाग में सोचे भी क्या, ए आंसर आ ही जाएगा। क्यों? एफिनिटी एचसीएल गैस में मॉइस्चर की होती है, ड्रॉपलेट के साथ मिक्स हो जाता है, क्लाउडी स्मोक बना देता है। बेटा बच्चों को ना ये वाला ऑप्शन पढ़ के बड़ा अपीलिंग लगता है ये वाला, कि बिल्कुल सही लिखा हुआ है। अगर आपने इसको टिक कर दिया है तो बेटा ये बिल्कुल गलत है। ये क्लाउडी स्मोक और ये बातें आपसे कभी करी गई है क्या? कभी मैंने बात करी है आपसे? तो इस तरीके की चीजों को हम टिक ही नहीं करेंगे। खुद के दिमाग से इमेज बनानी नहीं है ऐसी। ध्यान से पढ़ते हैं, बेसिक बात जो हमने सीखी है वो है क्या यहाँ पे।
सवाल क्या है? Concentrated hydrochloric acid when kept in open air sometime produces a cloud of white fumes. This is due to what? बेटा जी सिंपल सी बात है कि आपके पास में एयर में क्या होगा, ऑक्सीजन होगी, ठीक है। तो देख लो HCl है, ऑक्सीजन जो एयर है वो उसके साथ में रिएक्ट करेगी, जब रिएक्ट करेगी तो क्या बन जाएगा, याद करो HCl जो है वो O2 के साथ में रिएक्ट अगर कर लेगा तो Cl2 बन जाएगा और वाटर बन जाएगा, क्लोरीन गैस निकल जाएगी, क्लोरीन गैस निकल जाएगी तो उसका क्लाउड बन जाएगा। क्या बना देगा, व्हाइट फ्यूम्स बना देगा उसकी, ठीक है। बस तो फिर आ गया आंसर। देखो ध्यान से, concentrated HCl emits strongly smelling HCl gas all the time. नहीं भाई, एयर के साथ में रिएक्ट कर लेगा वो बहुत जल्दी, ठीक है। Strong affinity for water, concentrated HCl pulls moisture of air towards self, the moisture form droplet of water and hence the cloud. बेटा नहीं, droplet of water hence the cloud, किस चीज का क्लाउड? हाइड्रोक्लोरिक एसिड का ही क्लाउड नहीं, रिएक्शन आपको साफ साफ याद होनी चाहिए। क्लोरीन का क्लाउड बनेगा, ठीक है। क्लोरीन की बात ही नहीं करी इसने, यहीं पे तो करी है, बाकी जगहों पे क्लोरीन की बात करता तो हम डिस्कस करते उस चीज को, है ना। ये तो HCl का ही क्लाउड बनाने के लिए कह रहा है, तो HCl तो रिएक्ट कर जाता है भाई, रिएक्टिव होता है, है ना। तो ये आंसर आएगा हमारे पास में, ठीक है जी। आगे बात करते हैं। The substance used in home signal of the ship is a mixture of, बेटा यार ये तो पॉज करने के लिए भी नहीं कहूंगा मैं, ऑप्शन देखते ही आंसर आ जाना चाहिए। होम सिग्नल याद कर लो, होम सिग्नल्स, ठीक है। सिग्नल की स्पेलिंग देखना है यहाँ पे जरा। होम सिग्नल क्या होते थे बेटा? होम सिग्नल हमने पढ़े थे जब फॉस्फीन पढ़ा था कि वो हम लोग वो कैल्शियम फॉस्फाइड को पानी में डालते हैं छेद कर करके, पियर्सिंग कर करके, तो क्या करते हैं, लाइट प्रोड्यूस करते हैं, फॉस्फोरेसेंस, जिससे जब आप शिप से जा रहे हो, आप रास्ता भूल गए हो, तो आपका नियर बाय जो भी स्टेशन होगा वो वहां पे सब स्टेशन देख के पहचान जाएगा कि यहां से आपका शिप आ रहा है, राइट। तो कैल्शियम फॉस्फाइड, कैल्शियम फॉस्फाइड किस ऑप्शन में है? एक ही ऑप्शन में है, आ गया आंसर, कुछ और करना ही नहीं है। क्या लगे पड़े हैं इतना सारा देखने में, इतनी देर से घूरने में क्वेश्चन को, राइट। ये क्वेश्चन तो बहुत आसान था, फ्री के चार नंबर थे, राइट। और जब मैंने होम सिग्नल पढ़ाया था, मैंने तब कहा भी था कि बेटा इस पे डायरेक्ट क्वेश्चन आया हुआ है और फ्री के नंबर होते हैं, इस बात को ध्यान से समझ लो, है ना। ठीक है, आगे बात करें। ओके, ये हो सकता है थोड़ा दिमाग लगाना पड़े, बट I would say इस क्वेश्चन को मैं बता देता हूं। क्यों? क्योंकि हो सकता है आप करोगे ज्यादा टाइम लग जाएगा, जब डी एंड एफ ब्लॉक पढ़ लोगे तो और अच्छे से कर पाओगे इस क्वेश्चन को। अभी मुझसे सुन लो एक बार, ठीक है। जिन बच्चों को फिर भी लगता है कि नहीं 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 हम तो खुद अटेम्प्ट करके देखना चाहते हैं, तो पॉज करके गो अहेड, मना नहीं करूंगा मैं तुम लोगों को। बहुत अच्छी बात है अगर खुद से इनिशिएटिव लेते हो तो। बाकी बच्चे एक बार सुने मुझे ध्यान से। What would happen when a solution of potassium chromate is treated with an excess of dilute nitric acid? तो बेटा पोटेशियम क्रोमेट इज K2CrO4। पहली बात जिनको नहीं पता था देख लो ध्यान से, जो CrO4 two minus होता है ना, this one is your chromate.
और जो C R two O seven two minus होता है ना, this one is your dichromate, ठीक है। अच्छा, तो हमने बोला पोटेशियम क्रोमेट को मैं किसके साथ ट्रीट कर रहा हूं, एच एन ओ थ्री के साथ में, वो भी डाइल्यूटेड और वो भी एक्सेस। अब बेटा एच एन ओ थ्री एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट में भी बन सकता था, बट यहाँ नाइट्रोजन ऑलरेडी अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में है, तो ये कैसे एक्ट करेगा, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह एक्ट करेगा। पर क्रोमियम ये ऑलरेडी अपनी प्लस सिक्स स्टेट में है, तो इसको रिड्यूस ना करके क्रोमेट और डाइक्रोमेट जो है वो आपके इक्विलिब्रियम में रहना पसंद करते हैं एसिडिक या बेसिक मीडियम में, ठीक है। क्रोमेट और डाइक्रोमेट जो होते हैं वो इक्विलिब्रियम में रहना पसंद करते हैं। तो ये इससे ये बन जाता है और इससे ये बनता रहता है एसिडिक मीडियम में और बेसिक मीडियम में, यहां से यहाँ एसिडिक मीडियम, यहां से यहाँ बेसिक मीडियम, क्लियर है। तो क्रोमेट आपका किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, फट से डाइक्रोमेट में कन्वर्ट हो जाएगा, और एसिडिक मीडियम है तो साथ में क्या बन जाएगा आपका, वाटर, ठीक है। ये चीज आपको बहुत अच्छे से समझ आएगी जब डी एंड एफ ब्लॉक पढ़ोगे, ठीक। तो इस वजह से इसका आंसर हमारे पास में क्या हो जाएगा, B. That's why I was saying इस क्वेश्चन को अभी मत करो। आप यहाँ पे तो ये बोल दोगे कि यहाँ पे एच एन ओ थ्री जो है वो इसको क्या करेगा, प्लस सिक्स से रिड्यूस कर देगा प्लस थ्री में। बेटा इसको भी रिड्यूस कर देगा, खुद भी रिड्यूस हो जाएगा, ये तो कैसे होगा, क्योंकि खुद भी तो अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में बैठा है, खुद भी रिड्यूस ही होना चाहेगा क्योंकि डी ऑर्बिटल तो है नहीं इस पे। अब खुद रिड्यूस होगा तो या तो इसको ऑक्सीडाइज करे, पर ये भी प्लस सिक्स से ऊपर कहीं जा नहीं सकता, क्रोमियम की मैक्सिमम स्टेट ही प्लस सिक्स है। कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, three D five four S one. तो फिर इसका मतलब ऑक्सीडेशन रिडक्शन या समझ ही नहीं आएगा, तो इसलिए फिर यहाँ ये वाला फंडा लगता है, प्लस सिक्स से प्लस सिक्स ही रहता है, बट इनका इक्विलिब्रियम वाला रिएक्शन काम आता है कि एसिडिक मीडियम में क्रोमेट से डाइक्रोमेट, बेसिक मीडियम में डाइक्रोमेट से क्रोमेट, ठीक। चलो तो आंसर आ गया बी। ओके, आगे बात करते हैं। Which one of the following statement regarding helium is incorrect? बेटा ये क्वेश्चन आप तभी कर पाएंगे अगर आप लोगों ने मेरी उस बात को थोड़ा सीरियसली लिया होगा जब मैंने आपको कहा था कि ग्रुप 18 के जो एलिमेंट है उसके यूजेस मैं आपको असाइनमेंट में दे रहा हूं, एनसीईआरटी से पढ़ के आना और उनको एक बार समझ लेना ध्यान से, क्योंकि उन पे डायरेक्ट क्वेश्चन आया है, तो वो इसी क्वेश्चन की मैं बात कर रहा था आपसे, इसीलिए मैं इसको आज के सेशन में भी लेके आया हूँ टू चेक कि कितने बच्चों ने वो बात सीरियसली ली, ठीक है। तो मैं स्क्रीन से हट जाता हूं, आप इस क्वेश्चन को पढ़ लीजिए, इसको अटेम्प्ट कीजिए, फिर हम बात करते हैं। इसमें कोई कैलकुलेशन वैलकुलेशन नहीं है, सिर्फ याद करने की बात है, बट क्वेश्चन बहुत बढ़िया है। कुछ बच्चे तो ये कह देते हैं कि सर चारों ही ऑप्शन करेक्ट हैं, गलत किसको बोले, तो देखते हैं आप क्या बोलते हो, चेक करना जरा। Which one of the following statement regarding helium is incorrect? इनमें से हीलियम को लेके कौन सा स्टेटमेंट गलत है?
<coughs> हाँ जी, I guess आप लोगों ने कर लिया होगा ये सवाल, करें डिस्कस। बेटा देखो, हीलियम जो है वो सुपर कंडक्टिंग मैग्नेट्स को प्रोड्यूस करने में काम आती है, जो आपके एमआरआई, अल्ट्रासाउंड और उन सब चीजों में काम आते हैं, राइट। अच्छा, it is use as a cryogenic agent for carrying out experiments at low temperature, बिल्कुल सही बात है, डायरेक्ट एनसीईआरटी की लाइन है लिखी हुई, ऊपर वाली भी। It is use in gas cooled reactors, obviously सही बात है। It is use to fill gas balloons because of its lighter and non inflammable nature, सही बात है। जब सारी सही बात है तो गलत क्या है बेटा? ध्यान से देखना, वापस से पढ़ते हैं एक बार सी वाला statement. It is used to fill gas balloons instead of hydrogen because it is lighter and non inflammable. It is lighter and non inflammable. बेटा जी बाकी बात तो ठीक है, पर instead of hydrogen because it is lighter, ये तो कंटेंट वाइज ही गलत हो गया भाई। हीलियम जो है उसका एटॉमिक मास होता है चार, जबकि हाइड्रोजन का एटॉमिक मास कितना होता है? टू। तो लाइट तो हाइड्रोजन हुआ ना, हीलियम कहां से हो गया? इसका मतलब ये स्टेटमेंट कैसा हो गया? इनकरेक्ट। और हमारा आंसर भी क्या हो गया? सी। बेटा ये बात पकड़ में नहीं आती है कई बार, हम फ्लो में पढ़ रहे होते हैं एनसीईआरटी की लाइंस, पकड़ में नहीं आती है ये बात। प्लीज चेक it thoroughly. बहुत बहुत आसान सी बात है, बहुत आसान सी बात, पकड़ में आ गई तो बल्ले बल्ले है, नहीं तो फिर थल्ले थल्ले तो चल ही रहा है। ठीक है, चलो समझ में आया वाला क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन खरबूजा था नहीं, पर इस इतनी सी बात की वजह से खरबूजा बन जाता है, राइट। ठीक है जी, चलो आगे बात करते हैं। अगला question, Which among the following factor is the most important in making fluorine the strongest oxidizing halogen? आप सबको पता है हमने ई नॉट की वैल्यूज चेक करी थी और हमने डिसाइड भी किया था, डिसाइड क्या किया था, समझी थी बात कि फ्लोरीन जो है आपका वो सबसे स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, राइट। अगर फ्लोरीन आपका सबसे स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है तो मैंने पढ़ाते हुए भी बताया था कि बेटा उसके अंदर मेजर कंट्रीब्यूशन किसका होता है, हाइड्रेशन एंथैल्पी का, क्योंकि आप एक्वस सॉल्यूशन में बातचीत करते हो, राइट। और अगर हाइड्रेशन एंथैल्पी का मेजर कंट्रीब्यूशन होता है तो ये लो, एनसीईआरटी ने इतनी छोटी सी बात कहीं पे बोली और जब मैंने बोली तब मेरी बात भी शायद आपने उतनी ध्यान से नहीं सुनी होगी, पर JEE mains वाले ने सवाल पूछ दिया इस पे भी, उसने नहीं छोड़ा कुछ भी। तो ये इसका मतलब ये समझो कि एक एक लाइन से सवाल आते हैं, जो नोटिस में आ जाते हैं वो अगले साल वाले बच्चों के लिए, जिन पे सवाल बन जाता है वो अगले साल वाले बच्चे नोटिस करने लग जाते हैं, बट हर साल कुछ ना कुछ ऐसा जरूर आता है जो हमारे लिए नया होता है।
अरे यार ये लिखा तो एनसीईआरटी में था बट हमने पढ़ा कैसे नहीं। अब ये बात जब मैं कल बता रहा था आपको, जब भी मैंने कल परसों पुराने जिस भी सेशन में आपको बताई होगी हैलोजन फैमिली पढ़ाते हुए, I am hundred percent sure साठ परसेंट जनता ने नोटिस ही नहीं किया होगा मैंने ऐसा भी कुछ बोला है क्या। बट एक बार वो वीडियो ध्यान से सुनना, हमने बोली है ये बात कि इसका जो ई नॉट हाई है, इसका जो अच्छा ऑक्सीडाइजिंग नेचर है, वो कहीं ना कहीं उसकी हाइड्रेशन एंथैल्पी पे डिपेंडेंट है, because we talk about aqueous solution and fluorine has a small size, it gets hydrated nicely. Here it is. ठीक है, तो बेटा NCERT is bible, NCERT is very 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 important, right? समझ पा रहे हैं ना हम ये बात? ये मैं एनसीईआरटी का सवाल, ये भी एनसीईआरटी की बात है। मुझे एक बात बताओ, अगर तुम यूजेस पढ़ के ही नहीं जाते, वो फैंसी डब्बों को छोड़ देते कि हम तो मेन थियरी पढ़ के जाएँगे, तो क्या जिंदगी में कभी ये सवाल अटेम्प्ट होता अपने से? अगर कॉमन सेंस होता तो क्या पता ये लाइटर वाली बात पहचान के कर देते, बट स्टिल बेटा मैं गारंटी से कह सकता हूँ मैक्सिमम बच्चे सवाल नहीं अटेम्प्ट कर पाते, क्योंकि उन्हें तो किसी बात पे विश्वास ही नहीं होता, क्योंकि कभी पढ़ी ही नहीं होती। हम तो सिर्फ रिएक्शन पढ़ के आगे बढ़ गए जी ग्रुप 18 में, यूजेस पे तो हमने ध्यान ही नहीं दिया। सही बात है, एनसीईआरटी। चलो सर, आपको एनसीईआरटी वाले अलग से कमीशन तो नहीं दे रहे इतनी पब्लिसिटी करने का? तो नहीं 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 बेटा, कमीशन मुझे तुम्हारे सिलेक्शन से मिल जाएगा, तुम सेलेक्ट हो गए यही मेरा कमीशन है, और उसके लिए हमें वो सारे रिसोर्सेज तुम्हें प्रोवाइड करने और बताने हैं जिससे तुम सक्सेसफुल हो पाओ, राइट? चलो ये वाला सवाल तो देखो बनना चाहिए यार, प्लीज यार इस पे ड्रामा मत करना, ये सवाल तो सबका सही चाहिए मेरे को, ठीक है? फटाफट से पढ़ लो इस सवाल को। The correct order of thermal stability of hydrogen halide. बेटा कम से कम हर फैमिली जब डिस्कस करी है, एक करोड़ बार ये बातचीत हो गई है कि कैसे थर्मल स्टेबिलिटी चेक करी जाती है। फटाफट से कर दो यार, फटाफट से। ओके, I guess आप लोगों ने सवाल अटेम्प्ट करा होगा पॉज करके वीडियो को, मैं स्क्रीन से हट भी इसीलिए गया था। थर्मल स्टेबिलिटी, बेटा थर्मल स्टेबिलिटी कैसे देखेंगे? बेटा हमें ये पता है, देखो दो रीजंस बताता हूं तुम्हें, दो रीजंस मैंने दोनों ही p block के टाइम डिस्कस करे हैं। पहला रीजन तो मैंने ये डिस्कस करा था एक जगह पे कि जो थर्मल स्टेबिलिटी है ना वो आयनिक कैरेक्टर के प्रोपोर्शनल होती है। ये मैंने बताया था जब मैंने ग्रुप 17 की आपसे बात करी थी, वो F minus, C L minus, B R minus, I minus के बारे में बताया था ग्रुप 16 या 17 के टाइम पे। थर्मल स्टेबिलिटी जो होती है वो आयनिक कैरेक्टर के प्रोपोर्शनल होती है, और आयनिक कैरेक्टर आप कैसे चेक कर सकते हो? आपको ये पता है क्या कि F minus, C L minus, B R minus और I minus, down the group जब मैं जाता हूं तो मेरे पास साइज ऑफ एनायन बढ़ता है। जब साइज ऑफ एनायन बढ़ता है तो हम बोलते हैं पोलराइजेबिलिटी बढ़ती है।
और जब पोलराइजेबिलिटी बढ़ती है तो आप क्या कह सकते हो? जब पोलराइजेबिलिटी बढ़ती है तो आप कह सकते हो कोवेलेंट कैरेक्टर बढ़ता है। और बेटा जब कोवेलेंट कैरेक्टर बढ़ता है तो हम क्या कह सकते हैं? आयनिक कैरेक्टर घटता है। अगर आयनिक कैरेक्टर घटता है तो सबसे ज्यादा आयनिक क्या हो जाएगा? एफ माइनस। और आई माइनस क्या हो जाएगा? लीस्ट आयनिक। देखना जरा, अगर ये वाली बात आपको क्लियर है तो थर्मल स्टेबिलिटी का ऑर्डर क्या हो जाएगा? सबसे ज्यादा F minus, then C L minus, then B R minus, then I minus. तो हम यहाँ बोल दें H F, then H C L, then H B R, then H I. ये तो एक तरीका हो गया डिस्कस करने का, दिस इज मेथड वन। अब हम बात करते हैं मेथड टू की। ये वाला समझ में आ गया? ठीक है, अगर ये समझ में आ गया तो मेथड टू देख लो। बेटा मेथड टू तो और आसान है। हमने बात करी थी जैसे जैसे साइज बढ़ता है आपकी बॉन्ड लेंथ बढ़ती जाती है। जैसे जैसे साइज बढ़ता है आपकी बॉन्ड लेंथ क्या होती है? बढ़ती जाती है। तो H F, H C L, H B R, H I, right? Down the group जैसे जैसे जा रहे हैं, आई एम कैन आई से कि मेरा बॉन्ड जो है वो वीक होता जा रहा है। अगर बॉन्ड वीक होता जा रहा है तो कहना इसे इस बॉन्ड को तोड़ने में मुझे ज्यादा एनर्जी नहीं लगेगी। अगर इस बॉन्ड को तोड़ने में मुझे ज्यादा एनर्जी नहीं लगी तो ये बॉन्ड वीक हुआ कि स्ट्रांग हुआ? वीक हुआ। वीक हुआ मतलब ज्यादा स्टेबल है कि कम स्टेबल है? ऑब्वियसली कम स्टेबल है, तभी तो आसानी से टूट जा रहा है, तभी तो बॉन्ड वीक है। तो थर्मल स्टेबिलिटी का ऑर्डर क्या है? थर्मल स्टेबिलिटी का ऑर्डर है सबसे स्ट्रॉन्ग एच एफ, फिर एच सी एल, फिर एच बी आर और फिर एच आई। सबसे स्ट्रॉन्ग कौन है? एच एफ, फिर एच सी एल, फिर एच बी आर और फिर एच आई, राइट? ये भी हमें पता था। और हम इसके हिसाब से तो एसिडिक स्ट्रेंथ के ऑर्डर, बेसिक स्ट्रेंथ के ऑर्डर, कितने ऑर्डर्स निकाल के आए हैं नाइट्रोजन फैमिली से लेके यहाँ तक, राइट? आसान क्वेश्चन था, तो दोनों ही तरीकों से आपको समझ में आ गया। आपका आंसर क्या हो जाएगा? ये। अगर ये सबने कर लिया था तो बहुत ही अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है, पर नहीं कर पाए थे तो बेटा एटलीस्ट अब के बाद तो हो जाना चाहिए, अब के बाद में रिपीट नहीं होना चाहिए दिक्कत, ठीक है? चलो ये वाला क्वेश्चन हो गया, आगे बढ़ते हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस करने हैं भाई। चलो अगर बहुत सारे सवाल करने हैं, अगला question, which of the following statement is true? This is a good question, ठीक है। इसमें देखते हैं कितना दिमाग तुम लगा पाते हो। इसमें हर फैमिली है कहीं ना कहीं, नाइट्रोजन भी है, ऑक्सीजन भी है और हैलोजन भी है, ठीक है। एक मिनट ले लो जरा, अटेम्प्ट करना इसको, फटाफट से चेक करो इस क्वेश्चन के अंदर कैसे अटेम्प्ट करेंगे इसे। Which of the following statement is true, देखिए फटाफट।
<coughs> ठीक है भाई, I guess आप लोगों ने अटेम्प्ट करके देखा होगा। चलो ध्यान से देखना मेरी बात, क्या लग रहा है इसके अंदर, क्या आंसर आएगा? कितने बच्चों को लग रहा है कि उनका आंसर ए है और कितने बच्चों को लग रहा है उनका आंसर डी है? देखो सी तो नहीं लगना चाहिए, आज ही करा है, जितनी ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट उतना स्ट्रॉन्ग एसिड, तो ये तो आंसर हो नहीं पाएगा क्योंकि यहाँ हमारे पास ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होगी, प्लस सेवन, और यहाँ ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होगी, प्लस फाइव। पहला सवाल आज हमने इसी से शुरुआत करी थी अपनी बात की, राइट? तो ये तो पॉसिबल नहीं है। अब एक्वस मीडियम में H F is a stronger acid than H C L, बेटा ये भी गलत बात है। क्यों बेटा जी, एच एफ स्ट्रॉन्गर एसिड कैसे हो सकता है एच सी एल से? आपने तो बॉन्ड लेंथ डिस्कस करी हुई है ना, और वैसे भी यहाँ तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाएगी इजीली, एच प्लस देगा ही नहीं, यहाँ पे इजी होगा एच प्लस निकालना, तो स्ट्रॉन्ग एसिड तो कौन होगा, यही होगा। ठीक है जी, तो ये वाली बात भी गलत हो गई। अब ए ऑप्शन और डी ऑप्शन, ए ऑप्शन देख लो, H3PO3 is stronger acid than H2SO3। अब यहाँ आपकी ऑक्सीडेशन स्टेट कोई हेल्प नहीं कर पाएगी। क्यों नहीं कर पाएगी भाई? ऑक्सीडेशन स्टेट तो जब हेल्प करती ना जब आपका एक सीरीज का ऑक्सी एसिड होता। ये तो एक जैसे टाइप के दो ग्रुप के ऑक्सी एसिड्स हैं, ये फॉस्फोरस एसिड है और ये सल्फ्यूरस एसिड है। तो फिर यहाँ क्या करें? तो बेटा यहाँ पे आपको ये भी तो ध्यान है, एसिडिक स्ट्रेंथ जो होती है वो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पे भी तो डिपेंडेंट होती है। तो जब मैं लेफ्ट टू राइट जाता हूं पीरियोडिक टेबल में, जब मैं लेफ्ट टू राइट जाता हूं तो मेरी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, बढ़ती है ना हमेशा। अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है तो ध्यान से देखो, नाइट्रोजन के नीचे फॉस्फोरस आता है और ऑक्सीजन के नीचे सल्फर आता है, तो फॉस्फोरस से सल्फर जाऊंगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ेगी कि घटेगी? बढ़ेगी। अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ेगी तो एच टू एस ओ थ्री ज्यादा अच्छा एसिड हुआ ना H two S, H three P O three के कंपैरिजन में। बट यहां तो हमें क्या कहा जा रहा है, हमें तो ये कहा जा रहा है, हमें तो ये कहा जा रहा है कि H three P O three is a stronger acid than H two S O three, तो ये स्टेटमेंट भी क्या है, गलत। तो अंडरस्टूड ही है, जब तीनों ही गलत है तो यही सही आंसर होगा। पर अब ये सही आंसर क्या होगा, एग्जैक्ट रीजनिंग भी देख लो इसकी। H N O three is a stronger acid than H N O two, बेटा सेम टाइप की सीरीज का है क्या, नाइट्रोजन के ऑक्सी एसिड्स हैं। यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है नाइट्रोजन की, निकालो, नाइट्रोजन पे एक्स मान लोगे तो one plus x minus four equal to zero, तो यहाँ नाइट्रोजन पे आएगा प्लस थ्री और यहाँ नाइट्रोजन पे कितना आएगा प्लस फाइव। जितनी ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट उतनी ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ। जिस रीजन से सी ऑप्शन रिजेक्ट हुआ था, क्या उसी रीजन से डी ऑप्शन सिलेक्ट हो जाएगा? तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, H N O three is a stronger acid than H N O two and this is your correct answer. तो आंसर विल बी डी।
ठीक है, चलो ओके, आगे बातचीत करते हैं। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा। What products are expected from the disproportionation reaction of hypochlorous acid? जब आप हाइपोक्लोरस एसिड का डिस्प्रपोर्शनेशन करते हैं तो क्या प्रोडक्ट आता है? अब बेटा आप लोग ये बोल सकते हो यहाँ पे कि सर हमें तो ये रिएक्शन याद ही नहीं है, ये तो आपने भी नहीं बताई, हमें तो पता ही नहीं कैसे करें इसको। तो पहली बात तो पहचानना पड़ेगा हाइपोक्लोरस एसिड क्या होता है, एच ओ सी एल होता है, राइट। पहचान करना आपको बहुत ज्यादा सिखा दिया गया अभी तक। अब सवाल आपको ये कह रहा है इसका डिस्प्रपोर्शनेशन होगा तो क्या होगा? तो बेटा देखो ध्यान से, हर वक्त ना जरूरी नहीं होता कि तुम्हें पूरी रिएक्शंस पता ही हो, कभी-कभी स्मार्ट वर्क करना पड़ता है। कैसे स्मार्ट वर्क करना पड़ता है भाई? डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन का मकसद क्या होगा कि एक एलिमेंट जो है, मतलब सेम एलिमेंट एक जगह पे तो ऑक्सीडाइज हो रहा होगा और एक जगह पे रिड्यूस हो रहा होगा। मतलब यहाँ जो भी ऑक्सीडेशन स्टेट होगी एक जगह पे इससे ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी और एक जगह पे इससे कम ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी। तो बस फिर हम चार ऑप्शन सिलेक्ट करके देखते हैं, सब में ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल के देख लेते हैं, ये वाली चीज जहाँ फॉलो हो जाएगी वो आंसर हो जाएगा। बट सर अगर ये दो ऑप्शन में फॉलो हो गई तो, अगर दो ऑप्शन में फॉलो हो गई तो फिर देखेंगे क्या कर सकते हैं, बट शुरुआत तो करें। चलो ठीक है, यहाँ पे क्लोरीन पे ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी, इसको एक्स मान लो अगर, तो हाइड्रोजन पे वन, ऑक्सीजन पे माइनस टू, क्लोरीन पे एक्स, ओवरऑल क्या आ गया जीरो, यानी कि मैं बोलूं x minus one equal to zero, तो क्लोरीन पे ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आएगी, प्लस वन, राइट। अगर क्लोरीन पे ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस वन, तो अब मुझे एक ऐसा ऑप्शन देखना है जहाँ पे एक जगह तो प्लस वन से ज्यादा आ रही हो वैल्यू और एक जगह प्लस वन से कम आ रही हो वैल्यू। ठीक है, ट्राई करके देखते हैं। पहला option H C L O three, बेटा यहाँ देखो क्लोरीन पे प-, प्लस फाइव आएगी क्या, और अगर आप क्लोरीन पे यहाँ चेक करोगे तो यहाँ पे क्या प्लस वन आएगी क्या? ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना आपको आता है, ये मैं मान के चल रहा हूँ, बहुत सारे सवाल कर लिए इस तरीके के। ठीक है, तो बेटा दोनों देखो, एक तो प्लस वन से प्लस वन और एक प्लस वन से प्लस फाइव, क्या डिस्प्रपोर्शनेशन हो सकता है? नहीं हो सकता है, क्योंकि बेटा ऑक्सीडेशन तो हो गया पर रिडक्शन तो हुआ ही नहीं। अच्छा बी ऑप्शन देख लेते हैं, H C L O two, तो यहाँ पे क्लोरीन पे क्या ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी, प्लस थ्री, और यहाँ ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आएगी, प्लस सेवन। अगर यहाँ प्लस थ्री और यहाँ प्लस सेवन आएगी तो मैं बोलूं दोनों ही जगह पे कैसा प्रोडक्ट बन रहा है, ऑक्सीडेशन प्रोडक्ट बन रहा है। अगर दोनों ही जगह पे ऑक्सीडेशन प्रोडक्ट बन रहा है तो डिस्प्रपोर्शनेशन हो सकती है, ये भी नहीं हो सकती। ठीक है साहब, सी ऑप्शन देख लो फिर, यहाँ पर क्लोरीन जो है उस पे क्या आ रहा है, माइनस वन, और ये जो सी एल टू में क्लोरीन है इस पे क्या आ रहा है, प्लस वन। अफसोस, रिडक्शन तो हो रहा है पर ऑक्सीडेशन ही नहीं हो रहा, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता। तो अब जब कहीं आंसर नहीं हो सकता तो फिर यही आंसर होना चाहिए। आओ चेक करके देखते हैं। बेटा यहाँ पे क्लोरीन पे क्या आ रहा है, माइनस वन, इतनी बात तो समझ में आती है। क्लोरीन पे क्या आएगा, माइनस वन, और जो तुम्हारा H C L O three है इसमें क्लोरीन पे क्या आएगा, प्लस फाइव।
तो देखना जरा, एक जगह पे ऑक्सीडेशन और एक जगह पे रिडक्शन। बोलो मिल गया क्या आंसर? तो जरूरी नहीं होता हर जगह रिएक्शन पता हो, कभी-कभी स्मार्टली भी खेलना पड़ता है, ठीक है। आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे? डी। बोले जिन बच्चों ने स्टिल ये सवाल पॉज करके ट्राई करके देखा था, बहुत अच्छी बात है, अगर सही हुआ तो, नहीं हुआ तो तरीका समझो, सवाल को करने की अप्रोच पता होनी चाहिए। सीधा सवाल देखते ही कूद नहीं जाना है कि आंसर निकाल दूं, आंसर निकाल दूं। आपको ये समझ में आना चाहिए कि किस तरीके से उसको सोचूं पहले। Approach should be very clear in your mind, then only pen चलाओ, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। ये क्वेश्चन है, पढ़ना इसको ध्यान से, ठीक है। मैं इस फ्रेम से बाहर हो रहा हूं इसीलिए लैंग्वेज बड़ी बड़ी है। Go through this once, video को पॉज करें और फिर सॉल्व करें। यहाँ पे करेक्शन है, ये N A B R O four नहीं है, N A B R O three है, ठीक है। करना इसको ट्राई फटाफट। हाँ जी, I guess आप लोगों ने ट्राई करा होगा इसको पॉज करने के बाद में। चलिए आगे बात करते हैं, डिस्कस करते हैं इस सवाल को। आंसर वांसर आया नहीं आया? कुछ पल्ले पड़ा गया इसके अंदर? चलो भाई ध्यान से देखना। फिर हमें सवाल ये कह रहा है कि इसमें हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है। हमें क्या बताना है? इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है। अच्छा, इनकरेक्ट स्टेटमेंट मतलब गलत स्टेटमेंट। पहला सवाल क्या कह रहा है? पहला ऑप्शन आपको ये कह रहा है यहाँ पे क्लोरीन जो है वो एक्सेस ऑफ NH3 के साथ में क्या देता है? तो बेटा याद करो, हम लोगों ने दो तरीके की रिएक्शन पढ़ी थी। हमने पढ़ा था एक बार जब, जब अमोनिया एक्सेस में हो, एक बार जब, जब क्लोरीन एक्सेस में हो। जब क्लोरीन एक्सेस में हुआ करता था तो NCl3 बनता था एक्सप्लोजिव, और जब अमोनिया एक्सेस में हुआ करता था तो बेटा आपका बनता था अमोनियम क्लोराइड और साथ में N2, right. जब अमोनियम क्लोराइड और N2 बनता था तो बेटा यहाँ तो N2 और HCl दे रहा है, यही इनकरेक्ट हो गया, हमारा आंसर तो आ ही गया, आगे तो चेक करने की जरूरत ही नहीं है। फिर भी आगे देख लेते हैं। ब्रोमीन जो है वो हॉट और स्ट्रॉन्ग NaOH के साथ क्या देगा? तो बेटा याद करो हमने एक रिएक्शन पढ़ी थी कि जो X2 होता है वो NaOH अगर हॉट और कॉन्सेंट्रेटेड हो तो क्या प्रोडक्ट देता है? हेलाइड बनाता है, हेलेट बनाता है और वाटर देता है। और पर यहाँ पे कंडीशन ये है कि जो X है कौन हो सकता है? या तो क्लोरीन या तो ब्रोमीन, या फिर आयोडीन की बात करते तो आगे आ गया, ठीक है। अच्छा, तो हमने क्लोरीन ब्रोमीन की बात कर ली है, तो हमारे पास में क्या ये वाली रिएक्शन तो बिल्कुल सही है, ये वाला स्टेटमेंट तो ठीक है। Okay, ozone reacts with SO2 to give SO3, yes, why so? बेटा ओजोन एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, उसमें होता है नेसेंट ऑक्सीजन, वो नेसेंट ऑक्सीजन SO2 के साथ रिएक्ट करके क्या बना देती है? SO3 बना देती है। ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अगला, silicon reacts with NaOH in the presence of air to give Na2SiO3 and H2O। बेटा ये ना कार्बन फैमिली का पॉइंट है, कार्बन फैमिली में पढ़ाया जाता है कि जब NaOH react करता है सिलिकॉन के साथ में तो ये देता है।
ठीक है, N A two S I O three. हम वहाँ पे सिलिकेट्स पढ़ते हैं, सिलिकॉन्स पढ़ते हैं, अलग-अलग कैटेगरी पढ़ते हैं, तो ये वहाँ का स्टेटमेंट है, दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट। तो your answer here is incorrect one is A option. ठीक है, चलिए आगे बात करें। ओके, अगला question, which one of the following reaction of xenon compound is not feasible. ये क्वेश्चन तो देखो आपसे बनना चाहिए यार, ये वाला गलत मत करना। क्यों बेटा, सारी रिएक्शन हमने बड़े अच्छे से डिस्कस करी हुई है विद रीजनिंग। ठीक है, तो मैं फ्रेम से जा रहा हूं, एक मिनट का टाइम है, फटाफट इस सवाल को अटेम्प्ट करना। Which of the following reaction of xenon compound is not feasible? इनमें से कौन सी रिएक्शन होना संभव नहीं है? सोचो भाई। चलिए डिस्कस करते हैं। तो I guess आप लोगों ने अटेम्प्ट करके देखा होगा ये वाला सवाल। क्या करेंगे भाई, देखो ध्यान से, एक एक रिएक्शन पढ़ लेते हैं, डिसीजन ले लेंगे। अच्छा, जब XeF4 आपका पानी के साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनता है? XeF2 आपका पानी के साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनता है? तो बेटा ये तो हमने पढ़ा हुआ है, XeF2 जो होता है वो बहुत जल्दी रिएक्ट करता है। इनफैक्ट जीनॉन के फ्लोराइड्स तो पानी के ट्रेसेस तक के साथ रिएक्ट कर जाते हैं। तो यहाँ क्या बनता है, XeHFO2, और मैंने कहा था XeF4 आएगा तो ये तीनों प्रोडक्ट्स तो सेम ही रहेंगे, नया प्रोडक्ट कौन ऐड हो जाता है, XeO3। ये भी ठीक बात है। अच्छा, अब XeF6 को RBF के साथ रिएक्ट कराया, मतलब ये फीजिबल ये फीजिबल, राइट। अच्छा, XeF6 को RBF के साथ रिएक्ट करवाया है। बेटा ध्यान से देखो, रूबिडियम जो है क्या वो एस ब्लॉक का एलिमेंट है, मेटल है? अच्छा, अगर ये मेटल है तो ये कैसे रहेगा, आरबी प्लस और एफ माइनस की फॉर्म में रह सकता है, आयनिक फॉर्म में। अब हमने डिस्कस किया था कि जब हमारे पास में फ्लोराइड डोनर आएगा तो जीनॉन के फ्लोराइड कैसे एक्सेप्ट मतलब बिहेव करेंगे, एनायंस की तरह, और जब फ्लोराइड एक्सेप्टर आएगा तो ये कैसे बिहेव करेंगे, कैटायंस की तरह। पर यहाँ तो फ्लोराइड डोनर है, एफ माइनस जा सकता है उधर, तो ये कैसे बिहेव करेंगे, आर बी प्लस और वो ले लेंगे एक और फ्लोरीन, तो ये क्या बन जाएगा, X C F seven minus, मतलब they will behave as fluoride donors. Then that time xenon का complex will behave as anion. तो मतलब ये रिएक्शन तो बिल्कुल ठीक है, ये भी फीजिबल है। अगर ये तीनों रिएक्शंस फीजिबल हैं तो फिर बेटा which reaction is not feasible, ये बताओ, इनमें से कौन सी रिएक्शन फिर फीजिबल नहीं है? तो बेटा ऑब्वियस सी बात है, जब पहले तीन ऑप्शन फीजिबल हैं सर तो फिर लास्ट ऑप्शन तो नॉन फीजिबल ही होगा। पर देखो ध्यान से क्या कह रहा है, XeO3 plus HF gives XeF6 plus water. अबे ये तो खरबूजा है, क्यों? हमने तो ये रिएक्शन पढ़ी थी ना कि XeF6 जो होता है वो आपका पानी के साथ रिएक्ट करके क्या देता है, XeF6 आपका पानी के साथ में रिएक्ट करके XeO3 और HF देता है।
यानी कि ये रिएक्शन संभव है, ये तो उल्टी रिएक्शन है उसकी, उल्टी रिएक्शन तो संभव ही नहीं है, ये रिवर्सिबल रिएक्शन थोड़ी होती है। अगर ऐसा नहीं हो सकता है, यही होता है, ये नहीं होता, तो this reaction is non feasible. Why so? इस रिएक्शन के लिए डेल्टा जी नॉट कैसा हो जाएगा? पॉजिटिव, यानी कि नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन हो जाएगा, राइट? तो your correct answer is this one, that this reaction is not feasible. If this reaction is not feasible, तो this one is your correct answer. Correct है? ठीक है, आगे बात करें, चलो आगे बात कर लेते हैं। This question, which of the following is most reactive? फटाफट एक मिनट का समय है, सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ एक मिनट का समय है, फटाफट देखो। हाँ जी, I guess आप लोगों ने कर लिया होगा। बेटा इस सवाल में तो कुछ करना ही नहीं है। देखो चार ऑप्शंस में हैलोजन, हैलोजन, हैलोजन और इंटर हैलोजन, यही बात खत्म हो गई। हमने कहा था इंटर हैलोजन ज्यादा रिएक्टिव होते हैं, बस एफ टू नहीं होना चाहिए पिक्चर में, क्योंकि इनकी जो बॉन्ड लेंथ होती है वो हैलोजन्स की नॉर्मल बॉन्ड लेंथ से क्या होती है, बहुत वीक होती है, तो जल्दी रिएक्ट कर जाते हैं। आ गया आंसर। एफ टू होता तो बात अलग हो जाती, बट उनके बिना तो यही जीतेगा। इजी क्वेश्चन है, राइट? अच्छा हो जाना चाहिए यार वो तो। अच्छा ये देखो, the products obtained when chlorine gas reacts with cold and dilute aqueous NaOH। फटाफट अटेम्प्ट कर दो, फटाफट अटेम्प्ट कर दो, पॉज करने की भी जरूरत नहीं है, पॉज करने की भी जरूरत नहीं है। मैं तो कहता हूं यहाँ पे अभी अभी बताइए। इनफैक्ट पिछले सवाल में रिएक्शन हॉट एंड कॉन्सेंट्रेटेड की, कोल्ड एंड डाइल्यूट याद कर लो। क्या होता था, हम बोलते थे कि हैलोजन जो है, हम बोलते थे हैलोजन जो है जब उसको आप NaOH के साथ रिएक्ट करवाते हो, और वो भी कैसा, कोल्ड एंड डाइल्यूट, तो क्या होता है, तो बेटा आपका बनता है NaX और साथ में क्या बनता है NaOX, right, halide और हाइपोहेलाइड, तो यानी कि Cl minus बन जाएगा और OCl minus बन जाएगा क्लोरीन के केस में। ऑप्शन है क्या कहीं पे Cl minus and OCl minus? आ गया आंसर। ठीक है, इजी था ये क्वेश्चन तो, I guess ये तो बन ही गया होगा अपने से। एस ब्लॉक में भी पढ़ा था, अभी हमने रिसेंटली भी पढ़ा है ये, जब हैलोजन फैमिली पढ़ी थी। ठीक है, ये सवाल कह रहा है shapes of certain interhalogen compounds are stated below, which one of them is not correctly stated. अच्छा, अरे ये बेटा I F seven होगा, एफ सेवन क्या होता है, प्रिंटिंग मिस्टेक। सवाल कह रहा है कि आपके पास में कुछ इंटर हैलोजन कंपाउंड जो है उनकी शेप दी हुई है, अगर शेप दी हुई है तो आपको बताना है इनमें से किसकी शेप करेक्ट नहीं है। तो बेटा ध्यान से देखें, VSEPR का सवाल है, अटेम्प्ट करके देख लो, जल्दी से अटेम्प्ट करके देख लो। मैं कहता हूँ दो मिनट की जगह तीन मिनट लगा लो, पर अटेम्प्ट करके देख लो। एक जानकारी तुम्हें नहीं भी देनी है मुझे यहाँ पे, उसी के लिए सवाल लाया हूँ मैं।
हाँ जी, I guess आप लोगों ने अटेम्प्ट करके देखा होगा ये क्वेश्चन। अगर ये सवाल आप लोगों ने अटेम्प्ट करके देखा होगा तो कितने बच्चों का आंसर आ रहा है डी, कितने बच्चों का आंसर आ रहा है बी, कितने बच्चे कह रहे हैं सर दो आंसर होंगे इस सवाल के। तो, तो बेटा ध्यान से सुने क्या होगा यहाँ पे, समझते हैं। सबसे पहले I F seven की बात करें अगर, तो बेटा I F seven में क्या होगा, हाइब्रिडाइजेशन निकालोगे अगर आप तो हाइब्रिडाइजेशन आएगा S P three D three. अगर S P three D three आएगा तो ज्योमेट्री होती है पेंटागोनल बायपिरामिडल, और ऑब्वियसली सात बॉन्ड बनाने होते हैं, सात बॉन्ड बना भी रहे हैं यहाँ पे, तो पेंटागोनल बायपिरामिडल हो जाएगा डायरेक्ट, ठीक है। अगर आप बात करोगे बी आर एफ थ्री की, तो बेटा ये तो सी एल एफ थ्री जैसा हो गया ना, हाइब्रिडाइजेशन भी आप निकाल सकते हो, हाइब्रिडाइजेशन आएगा एस पी थ्री डी। अब पाँच बॉन्ड बनाने के लिए तीन बॉन्ड की जगह है, बचे हुए दो जगह लोन पेयर आएँगे, लोन पेयर कहाँ आएँगे, इक्वेटोरियल पे आएँगे, इक्वेटोरियल पे आएँगे तो ये कैसा हो जाएगा, टी शेप। बनाया हुआ है हमने एग्जाम्पल, इसलिए मैंने बना के नहीं दिखाया। अच्छा, बी आर एफ फाइव ये कल हमने बात करी है या परसों हमने बात करी है, उससे एक दिन पहले हमने बात करी है, जिस भी दिन हम लोगों ने पढ़ा है इंटर हैलोजन, हमने बात करी थी कि बी आर एफ फाइव जो होता है यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन कितना आता है, एस पी थ्री डी टू, और यहाँ शेप कैसी आती है, डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल। मैंने आपको असाइनमेंट भी दिया था। अगर डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल आता है तो बेटा ट्राइगोनल बाइपिरामिडल तो यहीं से फेल हो गया, शेप ना भी पता हो तो S P three D two में ट्राइगोनल बाइपिरामिडल थोड़ी आएगा, ये आंसर नहीं है। अगर ये आंसर मतलब ये इनकरेक्ट है, अगर इनकरेक्ट है तो इस सवाल का आंसर यही है। अब ये देखो बेटा आई सी एल थ्री अगर आप ड्रॉ करोगे ना तो सिंपल आई सी एल थ्री में हाइब्रिडाइजेशन आएगा एस पी थ्री डी, और बी आर एफ थ्री की तरह इसकी शेप भी कैसी आएगी, टी शेप। पर बेटा ये ना बैक बॉन्डिंग टाइप्स करके ब्रिज बॉन्डिंग बनाता है, बैक बॉन्डिंग में नहीं ब्रिज बॉन्डिंग, और ये एक्चुअली एक डायमर की फॉर्म में स्टेबल होता है। इसको अपने नोट्स में ऐड करना पॉइंट को। ये कैसे होता है, डायमर की फॉर्म में स्टेबल होता है। ये दो टी शेप वाले जो आई सी एल थ्री है उनको लाता है और उनके साथ में क्या बनाता है, डायमर बनाता है। कैसे बनाता है देखो ध्यान से। हमारे पास में हम दो आई सी एल थ्री लेके आ रहे हैं, ठीक है। हमने बोला ऐसे, ये एक टी शेप वाला आई सी एल थ्री था, अब ये क्या हो गया आपका, अगला टी शेप वाला आई सी एल थ्री लाएँगे तो कैसे बनेगा, ये बन गया अगला आई सी एल थ्री। अब बेटा ये जो क्लोरीन है ये अपना लोन पेयर इसके वेकेंट डी ऑर्बिटल में दे देगा, और सिमिलरली ये जो क्लोरीन है ये अपना लोन पेयर इसके वेकेंट डी ऑर्बिटल में दे देगा। तो हमारे पास में क्या बन जाएगा, कुछ इस तरीके का कंपाउंड बन जाएगा। देखो ध्यान से कैसे, ये क्लोरीन पे लोन, लोन पेयर हर क्लोरीन पे होगा, आयोडीन पे वेकेंट डी ऑर्बिटल होगा, सिमिलरली लोन पेयर हर क्लोरीन पे होगा, आयोडीन पे वेकेंट डी ऑर्बिटल होगा। ये चीज हमने गलत बोल दी है, ध्यान से देखना, एक ही आयोडीन पे थोड़ी दोनों लोन पेयर चले जाएँगे। हम बोलेंगे, देखो इसको वापस से ढंग से समझते हैं एक बार, ठीक है। हम क्या बोल रहे हैं, हम बस इतनी सी बात बोलना चाह रहे हैं कि बेटा ये जो आयोडीन है, है ना, ये बंद थोड़ा सा गलत गया इसलिए थोड़ा गलत इंटरप्रिटेशन आ गया। हमारे पास में ये आई सी एल थ्री है, राइट, एक आई सी एल थ्री मेरे पास ये रहा, सेम टू सेम इस तरीके का यहाँ। अब इस आयोडीन पे वेकेंट डी ऑर्बिटल है, इस आयोडीन पे भी वेकेंट डी ऑर्बिटल है, और ये जो क्लोरीन है, हर क्लोरीन पे कितने लोन पेयर्स हैं, तीन लोन पेयर्स हैं। तो बेटा स्टेबिलिटी के लिए ना, स्टेबिलिटी, इस पे दो लोन पेयर्स भी तो है हमारे पास और इस पे भी दो लोन पेयर्स हैं, मतलब वेकेंट डी के अंदर ही तो है। तो स्टेबिलिटी के लिए दिस क्लोरीन गिव अवे इसका इलेक्ट्रॉन यहाँ पे and this chlorine give away इसका इलेक्ट्रॉन यहाँ पे। क्यों? हमारे पास डायमर बन के ज्यादा स्टेबल हो जाएगा, स्टेबिलिटी के लिए करता है, ब्रिज बॉन्ड बना लेता है। तो यहाँ आई सी एल आई ब्रिज बन गया, यहाँ आई सी एल आई ब्रिज बन गया, तो दो हमारे पास में ब्रिज बन जाते हैं। ये बॉन्ड हमारे पास कैसा हो जाएगा, कोऑर्डिनेट, और ये वाला बॉन्ड भी हमारे पास कैसा हो जाएगा, कोऑर्डिनेट। तो दो आई सी एल आई ब्रिज बन गए और इस तरीके का स्ट्रक्चर बन गया। जब ये ब्रिज बन गए तो आप देखोगे कि ये पूरा स्ट्रक्चर कैसा हो जाता है, प्लेनर हो जाता है, एक प्लेन में आ गए ये एटम्स। अगर प्लेन में आ गए तो हम बोलते हैं डायमर बनाने के बाद में कैसा हो जाएगा, प्लेनर। तो ये स्ट्रक्चर हो जाता है dimeric planar. I two C L six exist like this, this forms a bridge bond. Chemical bonding में आपको अच्छे से पढ़ाया जाता है, ये नहीं पढ़ा था तो अब पढ़ लिया। The whole purpose was more stability, the whole purpose was more stability, right? ठीक है, तो हमारे पास में ये चीज़ हमें ध्यान रखनी होती है कि एग्जिस्ट कैसे करता है डायमेरिक में। तो this is a very correct option. अब आप कहोगे सर डायमर क्यों बनाएगा, तो बेटा केमिस्ट्री के अंदर हर चीज़ इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में स्टेबिलिटी के लिए करी जाती है, और वहाँ उसकी थर्मोडायनेमिक स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी अगर वो आई टू सी एल सिक्स बनाएगा, ठीक है। तो that's why it forms a dimer. Clear है? चलिए आगे बात करते हैं।
Which of the following xenon oxo compound may not be obtained by hydrolysis of xenon fluorides? Xenon के फ्लोराइड्स XeF2, XeF4, XeF6 तीन है, उन तीनों का हाइड्रोलिसिस आप पढ़ चुके हो, आप कंप्लीट भी पढ़ चुके हो, आप पार्शियल भी पढ़ चुके हो। सवाल आपको कह रहा है हमें ये बता दो बस कि इनमें से कौन सा कंपाउंड किसी भी हाइड्रोलिसिस में मिलता नहीं है। मैं फ्रेम से बाहर हो रहा हूं, एक मिनट का समय है, प्लीज अटेम्प्ट करके देख लो। इनमें से कौन सा ऑक्सो कंपाउंड हाइड्रोलिसिस पे मिलता नहीं है। तो बेटा जी ध्यान से देखो, आप लोगों ने अटेम्प्ट कर लिया होगा एक इस वीडियो पॉज करके सवाल को अभी तक। हमारे पास में जब हम हाइड्रोलिसिस करते हैं तो बेटा हमारे पास क्या होता है, XeF2 का जब हाइड्रोलिसिस आप लोग करते हो तो आपके पास तो सीधा ही बन जाता है, क्या बन जाता है, Xe बन जाता है, और क्या बन जाता है, O2 बन जाता है, और क्या बन जाता है, HF बन जाता है। बोलो सही बात है। अच्छा, जब आप XeF4 का हाइड्रोलिसिस करते हो तो आपके पास क्या बन जाता है, XeO3। एक नई बात आती है, बाकी तो सारी की सारी सेम चीजें ही चलती हैं, ठीक है। अगर आप बात करते हो XeF6 की, तो बेटा जब इसका कंप्लीट हाइड्रोलिसिस कराते हो तो आप बनाते हो XeO3 और HF, और जब आप इसका पार्शियल हाइड्रोलिसिस करवाते हो तो आप क्या करते हो, या तो बनाते हो XeOF4 या फिर बनाते हो XeO2F2 साथ में HF। तो मुझे बताओ क्या कंपाउंड है ऐसा जो कभी भी नहीं बनता? ये बनता है, ये बड़े अच्छे से बनता है, ये भी बनता है, पर बेटा ये नहीं बनता। क्या XeO4 कभी बनाया है हमने? और बेटा जैसे मैंने रिएक्शन लिखी है ना, तुम्हें भी बिल्कुल ऐसे टिप्स पे याद होनी चाहिए रिएक्शंस, तभी बात बनेगी। अभी के लिए मैं मिटा रहा हूं इसको, आप लोग खुद लिख के अटेम्प्ट करके देखना। तो आपको टिप्स पे याद होनी चाहिए सारी रिएक्शन। अगर ऐसा है तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, D, XeO4, because this is something जो कभी भी नहीं बनता है, ठीक है। ओके, आगे बात करते हैं। अगला question, the least number of oxo acids are formed by. तो बेटे तो डिस्कस ही कर देते हैं एक मिनट में, इसमें सॉल्व करना ही क्या है, आपको सबको पता है फ्लोरीन सिर्फ एक ऑक्सो एसिड बनाता है, तो आंसर हो गया ये। नाइट्रोजन के हमने तीन तो डिस्कस करने ही थे, H N O two, H N O three, H two N two O two. Chlorine के बहुत सारे करे हमने, H O C L, H C L O two, H C L O three, H C L O four. Sulphur के करें इतने सारे, वो परऑक्सो एसिड, ऑक्सी एसिड, सब कुछ करा है। एफ फ्लोरीन में हमने एक ही कहा था कि वो सिर्फ एक ही तरीके का ऑक्सी एसिड बनाता है, एच ओ एफ। तो least number of oxy acid इसी का बन गया, आंसर आ गया। और ये सवाल देखो इतना फर्जी किसमें आया था, 2015 में आया था JEE mains में। तो बोलो बेटा p block में कॉन्फिडेंस आ रहा है? मुद्दे की बात ये है, ये तुम लोगों को विश्वास हो रहा है कि इतना टफ चैप्टर है हमें लगा करता था और अब हमसे सारे सवाल बन रहे हैं और हमने कोई भी हाईफाई बात नहीं करी अभी तक। कॉन्फिडेंस आना बहुत जरूरी है। बोलो मजा आ रहा है, कर पा रहे हैं क्वेश्चंस? ठीक है, आगे बात करते हैं। Chlorine water on standing loses its colour and forms what? तो बेटा क्या होता था, अटेम्प्ट करोगे क्या पॉज करके, फटाफट करके देख लो एक मिनट में।
I guess आप लोगों ने कर लिया होगा। देखो ध्यान से, क्लोरीन वाटर स्टैंडिंग पे कलर लूज करता है, क्या बनाता है? HCl और HOCl। हम इसकी ब्लीचिंग एजेंट वाली बात भी तो करते थे कि HOCl बनता है, इस वजह से उसकी ब्लीचिंग वाली प्रॉपर्टीज बढ़ जाती हैं। तो सी आंसर हो जाएगा, इजी सा बात है, ठीक है। अच्छा आगे बात करो, the non metal that does not exhibit positive oxidation state. इन चारों में से ऐसा कौन सा नॉन मेटल है जो पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं शो करता? तो बेटा oxygen, iodine, chlorine, fluorine. Fluorine because ये सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, ये माइनस वन के अलावा और कोई ऑक्सीडेशन स्टेट शो ही नहीं करता, एच ओ एफ तक में शो नहीं करता, बल्कि ये बाकी सारे जब भी अटैच्ड होंगे क्लो-, फ्लोरीन के साथ, इन्हें कॉम्प्रोमाइज करके अपने ऊपर क्या लाना पड़ेगा? पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट लाना पड़ेगा। तो फ्लोरीन इज द वन जो कभी भी पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट तो शो नहीं करता है, राइट। अच्छा अगर ये बात है तो आगे बात करो। The following statement concern elements in the periodic table. Which of the following is true? देख लो भैया, बताओ which of the following is true, आपको ही बताना है। फटाफट सारे ऑप्शंस पढ़ें और फटाफट फिर इसको पॉज करके अटेम्प्ट करें, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके चलो डिस्कस करते हैं। हम एक एक करके सारे स्टेटमेंट पढ़ते हैं और फिर डिसीजन लेते हैं कि क्या सही है और क्या गलत है, राइट। देखो, the group 3 elements are all metals, group 13 elements are all metals, sorry 3 नहीं 13। ग्रुप 13 बेटा कौन सा होता है? ग्रुप 13 होता है बोरॉन फैमिली। बोरॉन फैमिली में तो बोरॉन खुद नॉन मेटल है भाई साहब, कहाँ से सारे मेटल हो गया गलत, ठीक है। आपसे पूछा है कौन सा सही स्टेटमेंट है, राइट, अनट्रू नहीं पूछा है, ठीक है। तो this one is wrong. All the elements in group 17 are gases. Group 17 कौन सा होता है? हैलोजन फैमिली। भाई हैलोजन फैमिली में ब्रोमीन लिक्विड होता है, आयोडीन सॉलिड होता है, फ्लोरीन क्लोरीन ही तो गैसेस होती हैं, तो बताओ ये भी नहीं होगा। अब देखो अगर फिजिकल स्टेट्स नहीं पता होती तो कैसे अटेम्प्ट करते ये वाला क्वेश्चन, राइट। अच्छा, elements of group 16 have lower ionization enthalpy values compared to those of group 15 in the corresponding period. ये सोचने लायक पॉइंट लग रहा है, क्यों बेटा? एलिमेंट ऑफ ग्रुप 16, ग्रुप 16 क्या होते हैं? N S two N P four, oxygen family. और ग्रुप 13 नहीं 15 क्या होता है? N S two N P three. बेटा ये है नाइट्रोजन फैमिली, ये है ऑक्सीजन फैमिली। नाइट्रोजन फैमिली जो है इसमें हाफ फिल्ड पी सबशेल है, और हाफ फिल्ड कॉन्फ़िगरेशन हमेशा क्या होता है? Extra stable. अगर ये एक्स्ट्रा स्टेबल है तो बेटा इसकी आयनाइजेशन एनर्जी क्या होगी? हमेशा ज्यादा, क्योंकि स्टेबल ज्यादा है तो इलेक्ट्रॉन निकालना बहुत मुश्किल होगा, इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी। अगर आयनाइजेशन एनर्जी इनकी ज्यादा होगी तो वही तो ये पॉइंट भी कह रहा है कि ग्रुप 16 वालों की आयनाइजेशन एंथैल्पी कम होती है as compare to those of group 15, मतलब this one seems to be correct answer.
डी भी चेक कर लेते हैं। For group 15 elements the stability of plus five oxidation state increases down the group. ना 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 ना, इनर्ट पेयर इफेक्ट याद कर ले लाला, लाला लाली जो भी है, इनर्ट पेयर इफेक्ट सोच लो। क्या बोलते थे, डाउन द ग्रुप जाते हैं तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी बढ़ती है, और यहाँ पे लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होता था, प्लस थ्री, वो ज्यादा स्टेबल होगा प्लस फाइव से, राइट। तो हमारे पास में ये ऑप्शन भी क्या हो गया, गलत। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, सी। बहुत आसान था, कुछ करना ही नहीं था, बेसिक बातों पे करना था। सर आपके लिए तो क्या मुश्किल है, आपके लिए तो आसानी होगा, दिक्कत तो हमें हो रही है ना। तो बेटा इतना तुम्हें पढ़ा दिया गया है कि अब इसमें दिक्कत ना हो, राइट। इसीलिए बोल रहा हूं बहुत इजी क्वेश्चन था, बन जाना चाहिए था अपने से, अगर बन गए तो मजा आ गया, ठीक है। चलो, XeF6 on partial hydrolysis with water produces a compound X. The same compound X is formed when XeF6 reacts with silica. The compound X is okay. तो मे बी आप लोगों को सिलिका वाली रिएक्शन याद ना हो तो आई वुड रिक्वेस्ट आप लोग एक बार एनसीईआरटी वाले में जाके ये वाली रिएक्शन चेक करिएगा कि XeF6 जो होता है वो सिलिका के साथ कैसे रिएक्ट करता है। अभी के लिए मैं बता देता हूँ आंसर इसका क्या होगा, XeOF4। अब वैसे भी सवाल को अटेम्प्ट कर सकते थे एक और तरीके से। देखो अगर सिलिका वाली रिएक्शन नहीं भी पता, एग्जाम में सवाल आ गया तो कुछ तो करना पड़ेगा। अच्छा, XeF6 का पार्शियल हाइड्रोलिसिस, मतलब ये बात तो समझ आ गई कि या तो इसकी बात कर रहा है या इसकी बात कर रहा है। ऑप्शंस देखो जरा बेटा, XeOF4 के अलावा तो कुछ है ही नहीं, तो वैसे ही आंसर ये हो जाना है, सिलिका वाली पता हो चाहे ना पता हो, ठीक है। तो एग्जाम का क्वेश्चन करना छोड़ना नहीं है। अभी मैं आपको इसलिए कह रहा हूं कि अगर ये रिएक्शन अलग से कभी आपसे पूछ ली जाए तो आपको आनी चाहिए, ठीक है। तो असाइनमेंट है, मैं बता दूंगा ना तो तुम सिलिका खोलोगे ही नहीं, क्या पता सिलिका खोलोगे तो दो बातें एक्स्ट्रा ही दिमाग में बिठाओगे अपनी, राइट, ठीक है। तो यहां आंसर क्या हो जाएगा, XeOF4। Cool, all right, awesome. Xenon hexafluoride on partial hydrolysis produces compounds X and Y. Compounds X and Y and the oxidation state of Xe are respectively. बेटा ये तो सेम सवाल हो गया, अभी अभी तो डिस्कस किया है कि क्या होता है, या तो XeOF4 या XeO2F2, ठीक है, XeOF4 या XeO2F2, XeOF4 या XeO2F2, आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, राइट। कोई दिक्कत तो नहीं है। ऑक्सीडेशन स्टेट्स भी चेक कर लो, ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी यहाँ पे, जीनॉन पे एक्स मान लेते हैं, ऑक्सीजन पे माइनस टू, फ्लोरीन पे minus one, overall zero, x minus six equal to zero, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, प्लस सिक्स। सिमिलरली यहाँ भी क्या हो जाएगा, x minus four minus two equal to zero, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, प्लस सिक्स। दोनों में क्या है, प्लस सिक्स है। आंसर क्या हो जाएगा, सी। पार्शियल हाइड्रोलिसिस से क्या बनता है, या तो XeOF4 बनता है या XeO2F2 बनता है। ओवर।
ठीक है, बात ही खत्म हो गई, बाकियों की बात ही नहीं आएगी। पार्शियल हाइड्रोलिसिस, बेटा सोचो इसके हाइड्रोलिसिस पे कितने सवाल बने हैं। अब एक बात बताओ मुझे, और बनेगा भी क्या ग्रुप 18 में, और बचा ही क्या है? हाइड्रोलिसिस और वो जेनेट, यही तो बातें हैं बस, राइट। तो बस फिर उन्हीं पे सवाल घूम फिर के आता रहता है। 2018 में भी आ गया, हर साल ऑलमोस्ट पूछ लेता है, ठीक है। Among the following reaction with halogen, the one that requires a catalyst, catalyst किसमें चाहिए होगा? तो बेटा कैटलिस्ट के लिए ना मैं बता देता हूं आपको, आप लोग को नहीं चमकेगा शायद। बेटा ये वाली जो रिएक्शन है ना, केमिकल इक्विलिब्रियम में पढ़ते हैं हम, H two plus I two gives two H I, this is a reversible reaction, और इसके लिए कैटलिस्ट लेते हैं। बाकियों के लिए कैटलिस्ट नहीं चाहिए होता इसके लिए, बिकॉज एक रिवर्सिबल रिएक्शन है, इसको स्पीड अप कराना, स्लो डाउन कराना ली चैटलियर प्रिंसिपल के हिसाब से कैटलिस्ट की आवश्यकता पड़ती है। तो ये केमिकल इक्विलिब्रियम ओरिएंटेड ज्यादा सवाल हो गया अलॉन्ग विद ग्रुप 17। फिजिकल भी क्लब हो गई, चमका भी नहीं आपको, राइट। तो this is important that way, ठीक है। केमिकल इक्विलिब्रियम में इस रिएक्शन के लिए केपी पढ़ा जाता है, इस रिएक्शन के लिए केसी पढ़ा जाता है, तो वहाँ ली चैटलियर प्रिंसिपल भी लग जाता है और वहाँ समझ में आता है कि इस रिएक्शन के लिए कैटलिस्ट की जरूरत है, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। Chlorine on reaction with hot and concentrated sodium hydroxide. बेटा आई गेस ये तो अब कर ही लोगे, जब आप लोगों ने कोल्ड एंड डाइल्यूट कर लिया, हाइलाइड और हाइपोहेलाइड बना दिया, हॉट और कॉन्सेंट्रेटेड में क्या होगा, हेलाइड और हेलेट बनेगा, आंसर आ गया, कुछ करना ही नहीं था। और रिएक्शन याद है तो एक मिनट में टिक होता है, पेन भी उठाने की जरूरत नहीं है सॉल्व करने के लिए, राइट। ठीक है जी, आगे बात करो। The product formed in the reaction of SOCl2 with white phosphorus. हाँ, ये अटेम्प्ट करो, ये अटेम्प्ट करो। ऑल्दो ऑप्शंस के बाद तो बहुत ही टुच्चा सवाल हो गया, ऑप्शंस देखने के बाद अच्छे ऑप्शंस होते तो थोड़ा टफ भी बनता। हाँ जी, आई गेस कर लिया होगा आप लोगों ने। बेटा क्या होगा, हम लोगों ने बात करी थी ना, व्हाइट फॉस्फोरस जब SOCl2 के साथ रिएक्ट करता है तो PCl3 बनाता है और S2Cl2 बनाता है, और यही व्हाइट फॉस्फोरस जब SO2Cl2 के साथ रिएक्ट करता है तो बेटा PCl5 बनाता है। यहाँ SOCl2 दिया है तो क्या आंसर आएगा, PCl3 आएगा, आंसर आ गया PCl3। तो सिंपल एडवांस का क्वेश्चन था, है ना। ठीक है। The compound which generate nitrogen gas upon thermal decomposition below 300 degree Celsius. बेटा ये तो डिस्कस करी हुई रिएक्शन है। अमोनियम डाइक्रोमेट हीट होता है, N2Cr2O3 water दे देता है, आ गया आंसर।
ये सवाल आप अटेम्प्ट करो, पढ़ो इसको एक बार, सोचो फिर करो। एक मिनट का समय लगाओ, क्वेश्चन की लैंग्वेज को सही से पढ़ो, ठीक है, सही से समझो ये क्या बताना चाह रहा है तुम्हें, फिर हम लोग डिस्कस करते हैं इसको। ग्रुप 15 के कंपाउंड्स के बारे में चार स्टेटमेंट उसने दिए हैं। अच्छा क्वेश्चन बोलूँगा इसको मैं। Based on the compounds of group 15 elements the correct statement is या आर। अच्छा, मतलब मल्टीपल चॉइस भी हो सकता है। पहला ऑप्शन कह रहा है B I two O five is more basic than N two O five. मैं हमेशा कहता हूं सवाल देख के आंसर निकालने की बजाय आंसर तक पहुंचने की अप्रोच दिमाग में आनी चाहिए। आंसर तक पहुंचने की अप्रोच कैसे आएगी भाई? बी आई टू ओ फाइव जो है वो कैसा ऑक्साइड है और एन टू ओ फाइव है वो कैसा ऑक्साइड है, उससे बात करके देखनी पड़ेगी, तभी कुछ समझ में आएगा। ठीक है, कैसे करेंगे आओ चेक कर लेते हैं। बहुत आसान बातें थी। अगर आपने आंसर निकाला है तो अपने आंसर को होल्ड करके रखें और मैच करें जब मैं बताता हूं। ठीक है, देखो ध्यान से, मैंने आपको ये बात समझाई थी क्या कि ये आपके क्या होते हैं, नॉन मेटल्स, ये आपके क्या होते हैं, मेटलॉइड्स, और ये आपका क्या होता है, मेटल। बोलो हाँ या ना। अच्छा, अगर ये था तो मैंने ये बताया था नॉन मेटल्स के ऑक्साइड जो होते हैं वो एसिडिक होते हैं। नॉन मेटल के ऑक्साइड जो होते हैं वो क्या होते हैं, एसिडिक। मेटलॉइड्स के ऑक्साइड जो होते हैं वो क्या होते हैं, एम्फोटेरिक। और जो मेटल के ऑक्साइड्स होते हैं वो कैसे होते हैं, बेसिक। यानी कि B I two O five है वो ज्यादा बेसिक हो गया ना एन टू ओ फाइव से, तो करेक्ट स्टेटमेंट है। सवाल ने आपसे करेक्ट तो पूछा है, ये हो गया, पर हम यहाँ रुकेंगे नहीं क्योंकि सवाल ने आर भी लगा रखा है, मतलब एक से ज्यादा भी करेक्ट हो सकते हैं। आगे बात करो, N F three is more covalent than B I F three. बेटा फिर से वही वाली बात हो गई, B I F three metallic fluoride है, ठीक है, तो ये कैसा रहेगा, ज्यादा कोवेलेंट रहेगा या आयनिक रहने की कोशिश करेगा? आयनिक रहने की कोशिश करेगा, जबकि नॉन मेटल के हैलाइड्स कोवेलेंट रहने की कोशिश करते हैं। सही है statement. P H three boils at a lower temperature than N H three. बेटा ये भी सही है ना, एन एच थ्री में तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, जबकि पी एच थ्री में हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं होती, उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा कंपेरेटिवली, कम होगा। तो ये भी हमारे पास सही स्टेटमेंट है। तीन तो सही आ गए अभी तक। चौथा, the N N single bond is stronger than the P P single bond, ये हो गया गलत। याद करो एन एन में तो हमने कहा था साइज छोटा है और जो नाइट्रोजन के लोन पेयर्स हैं उनके बीच में इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन आ जाता है, तो ये बॉन्ड तो बल्कि वीक हो जाता है, ये तो कह रहे हैं स्ट्रांग होता है, तो स्ट्रांग तो नहीं होता, ये क्या हो जाएगा, गलत। क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ए बी सी।
गुड क्वेश्चन बोलेंगे इसको, क्योंकि ये चीज़ बहुत सारे लोगों को रियलाइज ही नहीं हो पाती है। बच्चे पता नहीं क्या से क्या लगाने लग जाते हैं। बहुत आसान है, पहले लेक्चर में बात करी हुई हमने ग्रुप 15 में, राइट। ठीक, आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेके आते हैं एक बढ़िया सा, आप लोग करो एक अच्छा सा सवाल यहाँ पे। अच्छा सा सवाल आप लोगों के लिए है दिस वन। देखते हैं कितने बच्चों को ये याद है। Among the following oxoacids of sulfur which has OO linkage, I would say first time attempt कर रहे हो खुद से शायद, तो पाँच मिनट के लिए ब्रेक ले लो। चलो ब्रेक क्या ले लो, पॉज कर लो, पाँच मिनट के लिए पॉज कर लो, अटेम्प्ट करके देखो। पाँच से कम में हो जाना चाहिए मेरे हिसाब से आइडियली सवाल, बट पाँच मिनट का पॉज ले लो। मैं फ्रेम से जा रहा हूँ, फिर हम इसको डिस्कस करते हैं। पाँच मिनट में बनना चाहिए, बट, बट जिन लोगों ने पॉज नहीं किया है उन लोगों के लिए हिंट छोड़ता हूं मैं यहाँ पे। बेटा जी इस सवाल को सोचना कैसे है, मैं हमेशा कहता हूँ सवाल की अप्रोच दिमाग में रहनी चाहिए। सवाल को सोचेंगे कैसे? सवाल कह रहे हैं ओ ओ लिंकेज। अगर ओ ओ लिंकेज की बात है मतलब परोक्सी लिंकेज, और परोक्सी लिंकेज कब आता था? तो हमने एक ट्रिक सीखी थी कि जब भी आपकी calculated oxidation state maximum oxidation state से ज्यादा आ जाए तो समझ जाओ वहां पे क्या है, परोक्सी लिंकेज है। इसने नंबर ऑफ परोक्सी लिंकेज तुमसे पूछी ही नहीं है, तो हम तो उतनी सी बात से ही आंसर दे सकते हैं। हर किसी में ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लें, और सल्फर की मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट तो आपको पता ही है प्लस सिक्स होती है। अगर आपने हर किसी में ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल ली तो क्या आपका आंसर आ जाएगा क्या कंपैरिजन करने पे ही? आ जाना चाहिए। तो चलो भाई अब अटेम्प्ट करके देखो इसको पॉज करके, जब मैंने हिंट दे दिया है। जल्दी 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 अब अटेम्प्ट करके देखो। JEE एडवांस में आया हुआ सवाल है और बहुत इजी सवाल है, देखो ध्यान से। अगर यहां मैं सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालूं तो क्या होगी, two plus two x minus six equal to zero, तो two x equal to four, तो सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट आ रही है प्लस टू। ठीक है, इसमें निकाल के देखूं तो two plus two x minus twelve equal to zero, तो टू एक्स की वैल्यू आ रही है टेन, तो एक्स की वैल्यू आ रही है प्लस फाइव। ठीक है, H two S two O five, ये क्या हो रहा है, two plus two x minus ten equal to zero, तो टू एक्स की वैल्यू आ रही है एट, तो एक्स की वैल्यू क्या आ रही है प्लस फोर। देखो, और यहाँ पे two plus two x minus sixteen equal to zero, तो टू एक्स की वैल्यू आ रही है फोर्टीन, तो एक्स की वैल्यू क्या आ रही है प्लस सेवन। ध्यान से देख लो, क्या हर केस में सल्फर पे ऑक्सीडेशन स्टेट मिल गई आपको? और सल्फर के लिए मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होती है, प्लस सिक्स।
मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होती है? प्लस सिक्स। अब अगर ओ ओ लिंकेज होना चाहिए तो इसके लिए कंडीशन क्या है? इसके लिए कंडीशन है कि calculated oxidation state should be greater than your maximum oxidation state. Calculated oxidation state should be higher than your maximum oxidation state. उस वाले केस में तो सिर्फ एक ही ऑप्शन है जहाँ हायर है, आंसर ऐसे ही आ गया यार। कहाँ स्ट्रक्चर बनाने बैठ जाते हैं लोग, एक एक का स्ट्रक्चर बना के लगे पड़े हैं एग्जाम में, गलत कर रहे हैं, मिटा रहे हैं, काटा पीटी कर रहे हैं, पता चला पंद्रह मिनट तो एक ही सवाल में लग गए और आंसर भी नहीं आया। ये बातें इसीलिए सिखाई गई हैं, इनको यूज करिए, ठीक है। ओके, आगे बात करें, चलो और बढ़िया सवाल करवाते हैं आपको। अगर और बढ़िया सवाल कराना है तो और अच्छा सवाल करने के लिए आप लोग एक काम करिए, ये वाला सवाल करके बताइए तो मेरे को। इजी क्वेश्चन है, डिपेंड करता है आप लोग कैसे सोचते हो, जैसे सोचोगे अप्रोच वैसे आंसर आएगा। फटाफट से सोच लो। Which of the following chemical reaction depicts the oxidizing behavior of H2SO4? इनमें से कौन सी केमिकल रिएक्शन से H2SO4 का ऑक्सीडाइजिंग बिहेवियर पता चलता है? मतलब आपको करना क्या है इस सवाल में? इतनी सारी रिएक्शन याद होना जरूरी नहीं है, आपको ये चेक करना है कि किस रिएक्शन में H2SO4 ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम कर रहा है। मतलब खुद तो रिड्यूस हो रहा है, सामने वाले को क्या कर रहा है, ऑक्सीडाइज कर रहा है। ठीक है, तो बेटा क्या पहले ऑप्शन से ही कुछ हिंट मिल गया क्या? पहला ऑप्शन ही देख लो, आयोडीन पे यहाँ क्या था माइनस वन और यहाँ क्या हो गया zero. H two S O four खुद तो रिड्यूस हो गया प्लस सिक्स से प्लस फोर में, और आयोडीन को इसने क्या कर दिया है, ऑक्सीडाइज कर दिया है। तो बस बल्ले बल्ले हो गई, आंसर तो यहीं आ गया। H two S O four कैसे एक्ट कर रहा है यहाँ पे, एक अच्छे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह। उसने सामने वाले को ऑक्सीडाइज कर दिया और खुद क्या हो गया, रिड्यूस। ए आई ट्रिपल ई का सवाल है, सिंगल करेक्ट क्वेश्चन है, यही आंसर आ गया, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। ठीक है ना, चलो आगे बात करते हैं। अगर हम आगे बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन जो आपको करना चाहिए वो आपको करना चाहिए मेरे हिसाब से एक बढ़िया सा सवाल, और बढ़िया सा सवाल ये वाला, देखते हैं कितनी बातें आपको याद हैं। देखो ध्यान से इस क्वेश्चन को, असर्शन और रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन है आपके पास में ये, असर्शन और रीजनिंग बेस्ड है ना। क्या है असर्शन, क्या है रीजनिंग, ध्यान से देखिए इसको जरा। असर्शन और रीजनिंग बेस्ड सवाल है, वीडियो को पॉज कीजिए, दो मिनट का टाइम है, फटाफट से अटेम्प्ट करो।
ठीक है भाई, I guess कर लिया होगा ये सवाल अटेम्प्ट आप लोगों ने। देखते हैं ध्यान से बेटा। असर्शन ये कह रहा है कि nitrogen and oxygen are the main components in the atmosphere, but these do not react to form oxides of nitrogen, right. हमने पढ़ा हुआ है कि नाइट्रोजन ऑक्सीजन, नाइट्रोजन जो है वो इनर्ट टाइप्स है, तो बहुत ज्यादा रिएक्ट नहीं करता है चीजों के साथ। पर अगर आपने इसको हाई टेम्परेचर पे रखा तो N2 और O2 मिलके NO बना देते हैं हाई टेम्परेचर पे, राइट। तो असर्शन है वो सही है, रीजन भी सही है, और असर्शन रीजन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास में, this one. ये रिलेटेड पॉइंट्स है, ग्रुप 15 में मैंने बैक टू बैक एक्सप्लेन करें, आप लोग चेक करिएगा। एनसीईआरटी की डायरेक्ट लाइंस हैं दोनों की दोनों, एनसीईआरटी की डायरेक्ट लाइंस, ठीक है। JEE mains का सवाल है, प्लस चार आ गए फ्री के, राइट, ठीक है। अगर ये वाला क्वेश्चन समझ में आया तो आगे ट्राई करते हैं एक क्वेश्चन, एक अच्छा सा सवाल अटेम्प्ट करते हैं। एक अच्छा सा सवाल अगर अटेम्प्ट करके देखना है तो ये वाला सवाल अटेम्प्ट करके देखना जरा। आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट, देखो फटाफट पॉज करने के बाद में फटाफट देखो। सवाल ने आपको चार ऑप्शन दिए हैं और आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट पहचानना है। इनकरेक्ट स्टेटमेंट, हाँ जी, इनकरेक्ट स्टेटमेंट, आओ डिस्कस करते हैं। बेटा जी हमें पता है कि रोम्बिक और मोनोक्लिनिक सल्फर दोनों ही एसेट होते हैं, ये तो हमने पहले ही डिस्कस कर लिया था कि ये कैसे रहते हैं, दोनों के दोनों एसेट में रहते हैं, दोनों के दोनों ही क्राउन शेप में रहते हैं, ये भी डिस्कस करा हुआ है एलोट्रॉप्स के टाइम पे। एस टू पैरामैग्नेटिक होता है ऑक्सीजन की तरह, क्योंकि इसके एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन होता है और ये बहुत हाई टेम्परेचर पे बनता है, ये भी हमने डिस्कस करा हुआ है। S S S bond S eight में और एस सिक्स रिंग्स में अलग होते हैं, बिल्कुल ये चेयर कॉन्फॉर्मेशन है और ये क्राउन कॉन्फॉर्मेशन है, और दोनों में एंगल क्या होते हैं, बिल्कुल अलग होते हैं। हमने इनफैक्ट इनका स्ट्रक्चर पढ़ा हुआ है ऑक्सीजन फैमिली के टाइम पे, आप लोगों के नोट्स में अवेलेबल भी होगा। तो यही वाला आंसर हमारे पास में क्या हो जाएगा, सही, क्योंकि यहाँ तो ये कह रहा है बॉन्ड एंगल्स क्या होंगे, same, but bond angle same नहीं होते हैं, और ये तीनों तो फैक्ट्स आपको पता ही होने चाहिए, राइट। तो ये आपकी नॉलेज है कि आप कितना अच्छे से रिवाइज करते हो, उतनी जल्दी जल्दी आप टिक करोगे। तो बताओ यहाँ पेन उठाने की भी जरूरत नहीं पड़ी सॉल्व करने के लिए, अगर दिमाग में सारे पॉइंट्स हैं तो बस हो जाएगा सवाल अटेम्प्ट। इसलिए तो इनऑर्गेनिक स्कोरिंग होती है यार, नंबर दिलाती है, चीजें याद हैं तो फटाफट आप सॉल्व कर सकते हो, फटाफट, राइट। चलो आज का आखिरी सवाल करते हैं। Iodine reacts with concentrated HNO3 to yield Y and other products. The oxidation state of iodine in Y is. तो बेटा पहले तो आपको याद आना चाहिए कि हमने पढ़ा था कि HNO3 नॉन मेटल्स के साथ भी रिएक्ट करता है और उन्हें ऑक्सीडाइज करता है। तो बेटा ये क्या बनाता है, HiO3 बनाता है और NO2 गैस और वाटर वो सब रिलीज करता है। पर हमें कह रहा है कि एक कंपाउंड है Y, अब हमें क्या पता HiO3 Y है या कोई और Y है। तो बेटा इसकी हमें बातचीत ऐसे पता चली कि सवाल ने कहा है कि जो Y है उसमें आयोडीन का ऑक्सीडेशन स्टेट बताओ, मतलब ये बात तो क्लियर हो गई कि Y तो यही है, बाकी जो भी बन रहा है वो बनता रहेगा। अब आयोडीन की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना मुश्किल काम है क्या? आपने एक बात नोटिस करी, जितने भी प्रीवियस ईयर सवाल मैंने आपको कराए, क्या मैक्सिमम जगहों पे ऑक्सीडेशन स्टेट का ही काम चल रहा है? तो ऑक्सीडेशन स्टेट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे लिए, राइट? एच आई ओ थ्री में निकाल देते हैं, one plus x minus six equal to zero, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी? प्लस फाइव। आयोडीन पे ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आ गया? प्लस फाइव। सही है, ठीक है। तो एच आई ओ थ्री बन गया और ये 2019 का सवाल था। तो बेटा इस तरीके से मैंने आपको कोशिश करी है सारे बढ़िया सवाल, अच्छे सवाल, दिमाग लगाने वाले सवाल कराने की। अब बहुत सारे बच्चे ये कह सकते हैं कि सर सारे ही सवाल बहुत फुद्दू थे, तो बेटा वो सारे सवाल इजी या फुद्दू इसलिए लग रहे हैं कि शायद आप अच्छे से पढ़ के आए हो, और ये तो बहुत अच्छी बात है हमारे लिए, राइट। तो बेटा इस तरीके से p block को आज हमने दे दी है फाइनल श्रद्धांजलि। चैप्टर होता है हमारा समाप्त। अब हम मिलेंगे अगली सभा में एक नए चैप्टर के साथ, D and F block elements. तब तक के लिए p block का ये वाला सेशन खुद से प्रैक्टिस कर लीजिए, जो टॉपिक्स आपको लग रहे हैं आपके वीक हैं उन्हें रिवाइज कर लीजिए। बैकलॉग बिल्कुल नहीं बनाना है, अगले चैप्टर से फ्रेश शुरुआत करेंगे नई नॉलेज के साथ, ठीक है। तब तक मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।